Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आती हूं एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप बिना इंतजार किए एंजॉय कर सके पूरी कहानी। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। सुनील ने अपनी मोटरसाइकिल वॉल्टन रोड के कोने के फुटपाथ पर चढ़ाकर खड़ी कर दी और फिर पैदल ही वॉल्टन रोड पर उस ओर बढ़ गया जिधर CID की ब्रांच स्पेशल इंटेलिजेंस के डायरेक्टर कर्नल मुखर्जी की कोठी थी। कोठी के समीप पहुंचकर उसने लापरवाही से कोठी की चार दीवारी में लगे लोहे के फाटक को धकेल कर खोला और भीतर घुस गया। अर्धवृत्ताकार ड्राइव वे से होता हुआ वो मुख्य इमारत सामने जा पहुंचा। उसने कॉल बेल के पुश पर उंगली रख दी। द्वार कर्नल मुखर्जी के इकलौते नौकर धर्म सिंह ने खोला। धर्म सिंह कर्नल मुखर्जी का पीर बावर्ची, भिश्ती सब कुछ था। कर्नल साहब उसका बेहद विश्वास करते थे, लेकिन पिछले कुछ केसों में कुछ ऐसी घटनाएं घटी थी जिनकी वजह से सुनील उसे संदिग्ध निगाहों से देखने लगा था। कई बार बड़ी गुप्त बातें लीक हो जाती थी और सुनील के विचार से मुखर्जी के स्पेशल इंटेलिजेंस के स्टाफ के अतिरिक्त अगर किसी को उन बातों की जानकारी होने की संभावना हो सकती थी तो वो धर्म सिंह ही था। सुनील 2-3 बार मुखर्जी पर अपना संदेह प्रकट कर चुका था। हर बार मुखर्जी ने बड़ी अच्छी तरह धर्म सिंह को ठोका बजाया था और अंत में इसी नतीजे पर पहुंचे थे कि सुनील का संदेह निराधार है। धर्म सिंह द्वार से एक और हट गया और सिर नवाकर आदरपूर्ण स्वर से बोला, साहब आपका इंतजार कर रहे हैं। सुनील भीतर प्रविष्ट हो गया। धर्म सिंह मुखर्जी के कमरे तक उसके साथ आया। उसने आगे बढ़कर कमरे का द्वार खोल दिया। सुनील भीतर प्रवेश कर गया। धर्म सिंह ने द्वार बंद कर दिया। कर्नल मुखर्जी अपनी काली लकड़ी की विशाल मेज के पीछे बैठे थे। उनके नेत्र बंद थे और उनके दांतों में बुझा हुआ पाइप दबा हुआ था। गुड मॉर्निंग सर, सुनील द्वार के समीप खड़ा खड़ा बोला। मुखर्जी ने धीरे से नेत्र खोले और सुनील को देखा। वे कुर्सी पर संभल कर बैठ गए। उन्होंने अपने दांतों में दबा पाइप निकाल लिया और बोले, आओ।
सुनील लंबे डग भरता हुआ उनकी मेज के समीप पहुंच गया। मुखर्जी ने उसे बैठने का संकेत किया। सुनील मेज के सामने बिछी कई कुर्सियों में से एक पर बैठ गया। मुखर्जी ने विचित्र नेत्रों से अपने हाथ में थमे पाइप के बॉटल में झांका। फिर उन्होंने मेज पर से एक लोहे की सलाई उठाई और बाडल में भरे अधजले तंबाकू को कुरेदने लगे। पाइप के तंबाकू को इच्छित स्थिति में ले आने के बाद उन्होंने सलाई रख दी और पाइप को दोबारा सुलगा लिया। सुनील प्रतीक्षा करता रहा। पाइप के कई कश ले चुकने के बाद वे सुनील की ओर आकर्षित हुए। तुम्हें मालूम ही होगा कि आज शेखर के सुल्तान अहमद बिन सईद भारत सरकार का आतिथ्य स्वीकार करने के लिए भारत की धरती पर कदम रख रहे हैं। जी हाँ, मालूम है, सुनील बोला। शेखर के बारे में कुछ जानते हो? केवल इतना जानता हूं कि शेखर फारस की खाड़ी में स्थित एक छोटा सा अरब राष्ट्र है। भारत सरकार से उसके संबंध अच्छे हैं। बाकी अरब राष्ट्रों से शेखर कोई विशेष वास्ता नहीं रखता है। शेखर एक स्वतंत्र राष्ट्र है और उस पर सुल्तान अहमद बिन सईद की हुकूमत है। लेकिन पिछले कुछ अरसे से अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों ही उस पर अपने दांत गड़ाए हुए हैं। इतना काफी है, मुखर्जी संतुष्टिपूर्ण स्वर में बोले। सुल्तान अहमद बिन सईद पूरी तरह अंग्रेजों के कब्जे में है। अंग्रेजों के दम पर ही वो शेखर की हुकूमत संभाले हुए हैं। सुल्तान अहमद अधिकतर लंदन में ही रहता है। डोरिस नाम की एक अंग्रेज औरत से वो मोहब्बत करता है और शीघ्र ही उससे शादी करके उसे अपनी बेगम बनाने वाला है। उसकी खातिर वो अपना मुस्लिम धर्म भी छोड़ रहा है और क्रिश्चियन बन रहा है। शेखर एक कट्टर मुस्लिम मुल्क है। वहां की जनता अपने धर्म को बहुत महत्व देती है। सुल्तान के इस एक्शन से शेखर में बगावत फैल जाने का अंदेशा है, लेकिन सुल्तान को इसकी कोई विशेष परवाह नहीं है। उसे पूरा भरोसा है कि अंग्रेज स्थिति को संभाल लेंगे। मुखर्जी एक क्षण के लिए चुप हो गए और पाइप के लंबे लंबे कश लगाने लगे। सुल्तान अहमद का अबू दाऊद नाम का एक छोटा भाई है। कई क्षण बाद मुखर्जी फिर बोले, वो सुल्तान अहमद का पक्का दुश्मन है और हर समय शेखर की सत्ता हत्याने के लिए षड्यंत्र रचता रहता है। फ्रांसीसियों ने अबू दाऊद को अपना पिट्ठू बनाया हुआ है और वे गुप्त रूप से अबू दाऊद के कुकृत्यों में हर प्रकार की सहायता करते हैं। अगर अहमद बिन सईद की जगह अबू दाऊद सुल्तान बन गया तो शेखर पूरी तरह फ्रांसीसियों के कब्जे में आ जाएगा।
इन तमाम बातों का सुल्तान अहमद बिन सईद की भारत यात्रा से कोई संबंध है क्या सर? सुनील ने सरल स्वर से पूछा। संबंध है, मुखर्जी ने उत्तर दिया। अबू दाऊद भी सुल्तान के साथ भारत आ रहा है। पिछले दिनों शहकर में 2 बार सुल्तान की हत्या का प्रयत्न विफल हो चुका है और ये बात सर्वविदित है कि सुल्तान ही हत्या के षड्यंत्र में अबू दाऊद का हाथ है, चाहे ये बात सिद्ध ना की जा सके। तो आपका ख्याल है कि भारत में भी अबू दाऊद सुल्तान की हत्या करने का प्रयत्न कर सकता है? संभावना तो है ही, शरारत तो वो कर ही सकता है। हम नहीं चाहते कि सुल्तान की भारत यात्रा के दौरान कोई अप्रिय घटना घटे। लेकिन सुल्तान ऐसे खतरनाक आदमी को अपने साथ क्यों लाया है, हमें नहीं मालूम। सुनील चुप रहा। वैसे तो सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो के एजेंटों और पुलिस विभाग द्वारा सुल्तान की सुरक्षा का पूरा पूरा इंतजाम किया जा चुका है, लेकिन अपनी संतुष्टि के लिए इस विषय में मैं अपने विभाग का भी थोड़ा सा योगदान चाहता हूँ। क्या सर? मैंने ऐसा इंतजाम कर दिया है कि सुल्तान अपनी भारत यात्रा के दौरान हर समय तुम्हें अपने साथ रखेगा। ये कैसे संभव है सर? सुनो, सुल्तान अपने दल बल के साथ एक पानी के जहाज पर आ रहा है। पानी के जहाज पर? हाँ, वो हवाई जहाज पर सफर करने से डरता है, इसी वजह से वो पहले राजनगर आ रहा है। वो राजनगर की बंदरगाह पर उतरेगा और उसके बाद रेल द्वारा राजधानी ले जाया जाएगा। सुल्तान का जहाज राजनगर बंदरगाह पर हमारे पड़ोसी राष्ट्र नेटसीकॉप की एक कैरॉक बंदरगाह से आ रहा है। सुल्तान 3 दिन नेटसीकॉप सरकार का भी मेहमान रहा है। भारत में उसका 2 सप्ताह रहने का प्रोग्राम है। मैंने भारतीय प्रतिनिधि के रूप में एक कैरॉक में सुल्तान से संपर्क स्थापित किया था और उससे प्रार्थना की थी कि वो सिक्योरिटी की खातिर हमारे किसी आदमी को किसी बहाने अंगरक्षक के रूप में अपनी भारत यात्रा के दौरान हर समय अपने साथ रखने के लिए हामी भर दे। पहले तो सुल्तान ने ये कहकर इनकार कर दिया कि ऐसे किसी बखेड़े की जरूरत नहीं है और ना ही उसे ये पसंद है कि कोई उसकी प्राइवेसी में दखल दे, लेकिन बहुत प्रार्थना करने के बाद उसने हमारी बात स्वीकार कर ली। तुम्हें इतने स्वाभाविक ढंग से उसके साथ चिपकाया जाएगा कि किसी को ये संदेह भी नहीं होगा कि तुम स्पेशल इंटेलिजेंस के एजेंट हो और किसी विशेष मिशन की खातिर तुम्हें सुल्तान के साथ रखा जा रहा है। कैसे?
सुल्तान तुम्हारी ही उम्र का आदमी है और इंग्लैंड की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ता रहा है। सुल्तान के राजनगर की बंदरगाह पर कदम रखने के बाद तुम भी ब्लास्ट के प्रतिनिधि के रूप में बाकी रिपोर्टरों के साथ सुल्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल होगे और वहां सुल्तान एकाएक तुम्हें अपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पुराने सहपाठी के रूप में पहचान लेगा। सुनील के नेत्र फैल गए। वो बोला, लेकिन मैंने तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की सूरत भी नहीं देखी। क्या फर्क पड़ता है जब स्वयं सुल्तान अहमद बिन सईद ये कहेगा कि तुम ऑक्सफोर्ड में उसके साथ पढ़ते रहे हो, तो क्या कोई इस बात की हकीकत को चैलेंज करने का हौसला कर सकेगा? सुल्तान मुझे पहचान लेगा क्या सर? जरूर पहचान लेगा। सुल्तान को तुम्हारी कई तस्वीरें दिखाई जा चुकी हैं। उसके बाद मेरा काम क्या होगा सर? तुम्हें साई की तरह सुल्तान के साथ लगे रहना है और उसकी जान की हर प्रकार से रक्षा करनी है। इस चाहते हैं कि वो भारत की भूमि से सुरक्षित रूप से प्रस्थान कर जाए। उसके बाद चाहे उसके अपने देशवासी उसे सूली पर चढ़ा दे या उसके दुश्मन उसे गोली से उड़ा दे। ठीक है, मैं सतर्क रहूंगा सर। मुखर्जी कई क्षण चुप रहे और फिर बोले, दरअसल सुल्तान अहमद के धर्म परिवर्तन करके अंग्रेज लड़की से शादी करने के इरादे ने बड़ा घपला कर दिया है। शहर के लोग अपने धर्म पर बहुत मरते हैं। वहां के मौलवी और काजी और ऐसे धर्म के ठेकेदार सुल्तान से बहुत नाराज हैं। अबू दाऊद को सुल्तान के खिलाफ शहर की जनता को भड़काने का और भी अच्छा बहाना मिल गया है। सुल्तान के धर्म परिवर्तन के विचार से लोग कितने क्रुद्ध हैं, इस बात का अनुमान तुम इनसे लगा सकते हो कि राजनगर में जो अरब रहते हैं वे सुल्तान के राजनगर आगमन पर उसके विरुद्ध एक प्रदर्शन का आयोजन कर रहे हैं, जबकि साधारणतया जब कोई विदेशी मेहमान आता है तो उसके भारत में बसे देशवासी बड़े जोश खरोश से उसका स्वागत करते हैं। सुनील चुप रहा। सुल्तान का जहाज कल सुबह 9 बजे राजनगर की बंदरगाह पर आ लगेगा। तुम पहले ही अपने अखबार के प्रतिनिधि के रूप में वहां मौजूद रहना। बेहतर सर। बाद में सुल्तान और तुम्हारे बीच में जो ड्रामा होगा उसकी रूपरेखा मैं तुम्हें बता ही चुका हूं। Yes sir. कोई दिक्कत हो तो मुझे सूचित कर देना। Okay sir. और इसे रख लो, मुखर्जी बोले और उन्होंने अपनी मेज के एक दराज में से एक रिवॉल्वर निकालकर सुनील के सामने रख दी।
सुनील उस रिवॉल्वर को बहुत बार हैंडल कर चुका था। वो 38 कैलिबर की 10 फायर करने वाली मोजर नामक जर्मन रिवॉल्वर थी। मोजर अपनी प्रकार के हथियारों में सबसे अधिक खतरनाक थी। उसकी गोली की मार शरीर में इतना बड़ा झरोखा बना देती थी कि देखकर दहशत होने लगती थी। उस रिवॉल्वर में केवल एक ही खराबी थी कि कभी कभी गोली चलने के बाद गोली का खोल निकलकर इतनी जोर से मुंह से आकर टकराता था कि एक बार तो आंखों के सामने सितारे नाच जाते थे। खोल से चोट तो लगती थी, लेकिन साथ ही इस बात की संतुष्टि भी होती थी कि जिसे गोली लगी होती उसका तो इससे 1 लाख गुना बुरा हाल हुआ होगा। सुनील ने रिवॉल्वर को उठाकर अपनी पैंट की बेल्ट में खोस लिया और ऊपर से कोट के बटन बंद कर लिए। सुल्तान अहमद बिन सईद एक बेहद ठिगने कद का, शक्ल सूरत में साधारण सा लगने वाला आदमी था। वो अपनी राष्ट्रीय पोशाक पहने हुए जहाज पर से उतरा था। उसने अपने सिर पर एक अरब ढंग की पगड़ी बांधी हुई थी, जिसमें लगा एक विशाल हीरा सूर्य के प्रकाश में सूर्य की ही तरह जगमगा रहा था। राजनगर के मेयर ने केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधियों के साथ सुल्तान का स्वागत किया। बाद में सुल्तान गार्ड ऑफ ऑनर का निरीक्षण किया। फिर बंदरगाह पर विशेष रूप से बनाए गए एक प्लेटफॉर्म पर पहले केंद्रीय सरकार के एक प्रतिनिधि और फिर सुल्तान के औपचारिक भाषण हुए। सुनील बड़ी शांति से प्रेस रिपोर्टरों के झुंड में खड़ा सब कुछ देखता रहा। अंत में सुल्तान अपने दो अन्य सहयोगियों के साथ प्रेस रिपोर्टरों की ओर आकर्षित हुआ। जेंटलमैन, सुल्तान अपनी दाईं ओर खड़े एक लगभग 25 वर्ष के युवक की ओर संकेत करता हुआ मीठे स्वर में बोला, ये मेरा भाई है अबू दाऊद। अबू दाऊद एक लंबे ऊंचे कद का सुंदर युवक था। वो अपनी राष्ट्रीय पोशाक के स्थान पर एक विलायती ढंग का सूट पहने हुए था। उसके चेहरे पर कठोरता और बेरुखी के भाव थे। और ये हैं शिहाब जल अल जूरी, सुल्तान अपनी बाईं ओर खड़े एक वृद्ध की ओर संकेत करता हुआ बोला, शेहकर के शाही इमाम और मेरे वजीर। शिहाब अल जूरी अरब ढंग का लंबा लबादा पहने हुए था। उसके चेहरे पर बड़ी पवित्र सी लगने वाली बर्फ जैसी सफेद लंबी दाढ़ी और मूछें थी। उसके दाएं हाथ में तस्बीह थी, जिसके मन के अनजाने में ही उसकी उंगली और अंगूठे में से गुजरते जा रहे थे। उसका चेहरा सलेट की तरह सफेद था।
तत्काल ही फोटोग्राफर के कैमरों के फ्लैश बल्ब चमक उठे। इसके बाद प्रेस रिपोर्टरों ने सुल्तान पर प्रश्नों की बौछार कर दी। आपकी भारत के बारे में क्या राय है? फ्रांस से आपके संबंध कैसे हैं? इंग्लैंड से आपके संबंध कैसे हैं? क्या ये सच है कि शेखर में बगावत होने वाली है? वगैरह वगैरह। सुल्तान ने एक भी प्रश्न का उत्तर देने का प्रयत्न नहीं किया। वो मुस्कुराता हुआ सारे प्रश्न सुनता रहा। रिपोर्टरों के थोड़ा चुप हो जाने के बाद वो मधुर स्वर में बोला, जेंटलमैन, मैं इंसान हूँ, कोई कंप्यूटर नहीं। मैं 50 आदमियों से एक साथ कैसे बात कर सकता हूँ? मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपके हर प्रश्न का उत्तर दूंगा, लेकिन ऐसे नहीं। आप अपने लोग अपने प्रश्न एक कागज पर लिखकर दीजिए और फिर अपने में से एक प्रतिनिधि चुनकर उसे वो प्रश्न सौंप दीजिए। मैं बड़ी शांति से आपके प्रतिनिधि का सारे उचित प्रश्नों का उत्तर दे दूंगा। मैं आपको। सुनील। सुल्तान के चेहरे पर इतना तीव्र भाव परिवर्तन हुआ कि प्रेस वाले एकदम स्तब्ध हो गए। जो लोग सुनील को जानते थे वो एकदम सुनील की ओर देखने लगे। सुनील झिझकने का अभिनय करता हुआ अपने स्थान पर खड़ा रहा। सुल्तान लपक कर सुनील के समीप पहुंचा और बड़ी गर्मजोशी से सुनील से हाथ मिलाने लगा। Fancy meeting you here my dear Sunil, Sultan बोला। तुमने मुझे पहचाना? यस your highness, Sunil शिष्ट स्वर में बोला। हाइनेस नहीं, अहमद कहो। आप सुनील को कैसे जानते हैं? लगभग सभी कंठों से एक ही प्रश्न फटा। जेंटलमैन, सुल्तान बोला, सुनील मेरा पुराना मित्र है। ऑक्सफोर्ड में हम दोनों सहपाठी रह चुके हैं। मुझे इससे यहाँ मिलकर बहुत खुशी हुई है। कुछ रिपोर्टरों ने सुनील और सुल्तान की इकट्ठी तस्वीर खींच डाली। अब मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आप लोग सुनील को ही अपना प्रतिनिधि चुन ले। अब आप अपने प्रश्न लिखकर सुनील को दे दीजिए। मैं आपके सब प्रश्नों का उत्तर दूंगा। इसी बहाने मुझे अपने पुराने मित्र से बातें करने का अवसर भी मिल जाएगा। और सुल्तान सुनील से आखिरी बार हाथ मिलाकर अबू दाऊद और शिहाब अल जूरी के साथ वहां से हट गया। कई रिपोर्टर बड़े संदिग्ध भाव से सुनील को देख रहे थे। बड़ी ऊंची छलांग लगाई है गुरु, क्रॉनिकल का रिपोर्टर ललित सुनील से बोला। संयोग की बात है, सुनील ने कहा। तुमने कभी बताया नहीं कि तुम ऑक्सफोर्ड में पढ़ते थे।
इसमें ऐसी खास तौर पर बताने लायक क्या बात थी? सुनील सहज स्वर में बोला। मैं ऑक्सफोर्ड में ही तो पढ़ता था, चांद पर तो नहीं पढ़ता था। और ना ही कभी तुमने इस बात का जिक्र किया था शेखर का सुल्तान तुम्हारा सहपाठी था। मुझे मालूम ही नहीं था कि वो शेखर का सुल्तान बन गया है। अब वो ऑक्सफोर्ड में मेरे साथ पढ़ता था तो उस समय तो मुझे सिर्फ ये मालूम था कि वो किसी अरब देश के सुल्तान का लड़का है। उस समय मुझे ये तो सूझा ही नहीं था कि बाद में वो खुद सुल्तान बन जाएगा, और वो भी इतनी जल्दी, इतनी छोटी उम्र में। मैं तो उसे भूल ही चुका था। मुझे तो ये कभी ख्वाब में भी नहीं सूझा था कि शहकर का वर्तमान सुल्तान मेरा पुराना सहपाठी अहमद निकलेगा। तुम्हारी तो चांदी हो गई गुरु, ललित बोला। अब ब्लास्ट तो स्पेशल नंबर निकालेगा शायद। ब्लास्ट तो इस समाचार को फ्रंट पेज पर बैनर हेडलाइंस में निकालेगा। Surprise encounter of Sultan Ahmed bin Said of Shekar with our staff correspondent Sunil Kumar Chakraborty. They were old friends. वाह, मजे हैं प्यारे। मजे हैं तो तुम्हारे पेट में दर्द क्यों हो रहा है? बात ही दर्द होने वाली है। हमारे बाप ने भी अगर हमें पढ़ने के लिए ऑक्सफोर्ड भेजा होता तो आज हम भी शायद किसी सुल्तान के यार होते। फिर ब्लास्ट की जगह क्रॉनिकल के झंडे गाड़ दिए होते और यार लोग इसी बात पर तनख्वाह में 100 रुपए की तरक्की मार जाते। मुझे तुम्हारी हालत पर अफसोस है, सुनील हंसता हुआ बोला। अफसोस तो कर लो, लेकिन मेरे प्रश्नों के जो उत्तर सुल्तान दे उन्हें बीच में सेंसर करने की कोशिश मत करना। टोटल इंफॉर्मेशन मेरे हाथ में आनी चाहिए। ओके। सब रिपोर्टरों ने अपने अपने प्रश्न लिखकर बड़ी अनिच्छापूर्ण ढंग से सुनील को थमा दिए। सुनील तब तक एक खुली कार में जुलूस की सूरत में नगर की ओर रवाना हो चुका था। सुल्तान अहमद बिन सईद को सम्राट नाम के सरकारी होटल की 8वीं मंजिल पर ठहराया गया था। होटल की 8वीं मंजिल के सारे कमरे सुल्तान, उसके सहयोगी, सचिव, अंगरक्षक और नौकर चाकरों के लिए बुक किए जा चुके थे। सुल्तान के सिक्योरिटी स्टाफ को पहले ही सुनील के बारे में बता दिया था, इसलिए सुनील को सुल्तान के पास पहुंचने में कोई दिक्कत नहीं हुई। सुल्तान ने मुस्कुराकर सुनील का स्वागत किया और उसे एक कुर्सी पर बैठने का संकेत किया।
सुनील भारी संकोच का अनुभव करता हुआ बैठ गया। सुल्तान सहज स्वर से बोला, विस्की पियोगे सुनील? विस्की? सुनील के मुंह से निकला। हाँ, सुल्तान बोला। नहीं, आप पीजिए, सुनील शिष्ट स्वर में बोला। सुल्तान बिना कुछ बोले बाथरूम में गया और वहां से एक विस्की की बोतल और दो गिलास लेकर लौटा। वैसे तुम पीते हो ना? सुल्तान ने पूछा। जी हाँ, पीता तो हूँ। तो फिर इनकार मत करो, सुल्तान बोतल खोलकर दो गिलासों में शराब डालता हुआ बोला। जो विस्की मैं तुम्हें पिलाने वाला हूँ वो दुनिया भर में किसी दूसरे आदमी को हासिल नहीं है। इस विस्की का नाम ग्लेनॉडरी है और ये ब्रांड फ्रांस की कंपनी सिर्फ मेरे लिए बनाती है। सुनील चुप रहा। पियो, सुल्तान ने आदेश दिया। सुनील ने एक गिलास उठा लिया। जितने समय में सुनील ने अपनी विस्की का एक घूंट पिया, उतने समय में सुल्तान दो पैग पी गया। इतनी छोटी उम्र में ही लगता था वो तगड़ा पियक्कड़ बन गया था। सुल्तान ने अपने गिलास में फिर विस्की डाल ली। उसी क्षण किसी ने द्वार खटखटाया। कौन? सुल्तान ने आवाज लगाई। शिहाब, उत्तर मिला। सुल्तान ने जल्दी से अपने गिलास की विस्की हलक में उड़ेली और सुनील से बोला, जल्दी गिलास खाली करो। सुनील ने हड़बड़ाहट में फौरन अपना गिलास खाली कर दिया। सुल्तान ने बोतल और दोनों गिलास उठाए और उन्हें बाथरूम में कहीं रख आया। मैं शिहाब अल जूरी के सामने विस्की नहीं पीता हूँ और कोशिश भी यही करता हूँ कि उसे मालूम भी ना होने पाए कि मैं विस्की पीता हूँ। बोतल भी मैंने बाथरूम में पानी की टंकी में छुपाकर रखी हुई थी। शिहाब बेहद धर्मपरायण आदमी है और मुझे भी अपने जैसा बनाना चाहता है। उसे ये जानकर बहुत दुख होगा कि मैं शराब पीता हूँ। उसे मालूम नहीं? सुनील ने पूछा। उसने सुना बहुत होगा, लेकिन उसने कभी मुझे विस्की पीते देखा नहीं है। और शिहाब अल-जूरी ऐसा बूढ़ा है जो अपने कानों पर नहीं, आंखों पर विश्वास रखता है। सुनील चुप हो गया। आ जाइए, सुल्तान ने आवाज दी। शिहाब परेशान सा द्वार खोलकर भीतर घुस आया। अल्लाह, वो हाँफता हुआ बोला। क्या हुआ? प्रेस रिपोर्टर, वो बोला। रिपोर्टरों में फंस गया था मैं। रिपोर्टर? सुल्तान तीव्र स्वर से बोला। रिपोर्टर कहाँ मिल गए थे आपको? नीचे होटल की लॉबी में। मेरा भाई कहाँ है? वो रिपोर्टरों को इंटरव्यू दे रहा है।
उसे फौरन यहां लेकर आइए, सुल्तान नाराज स्वर से बोला। पता नहीं रिपोर्टरों के सामने क्या अनाप शनाप बक रहा होगा वो। शिहाब अल-जूरी उल्टे पांव वापस लौट गया। 5 मिनट बाद वो अबू दाऊद के साथ वापस लौटा। मुझे क्यों बुलाया है? अबू ने रुक्ष स्वर में पूछा। मैंने तुम्हें ये याद दिलाने के लिए बुलाया है, सुल्तान कठोर स्वर से बोला, कि मेरे या शिहाब अल-जूरी के अलावा मेरी पार्टी का कोई आदमी प्रेस वालों से शहकर या वहां की हुकूमत से संबंधित किसी भी विषय पर बातचीत नहीं करेगा। अबू दाऊद के चेहरे पर एक क्रोध और घृणा के मिले जुले भाव उभरे और विलीन हो गए। मुझे आशा है कि भविष्य में तुम इस बात को याद रखोगे। मैं याद रखूंगा, अबू दाऊद अब रुक्ष स्वर में बोला। सुल्तान ने आग्नेय नेत्रों से अबू की ओर देखा और फिर उसकी ओर से पीठ फेर ली। शिहाब अल-जूरी ने अब अबू को संकेत किया, फिर दोनों कमरे से बाहर निकल गए। शिहाब जाती बार दरवाजा बंद कर गया। ये मेरा भाई है, सुल्तान भड़क कर बोला, जो हर समय मेरी पीठ में छुरा भोंकने का मौका तलाश करता रहता है। 24 घंटे ये मेरे कत्ल की साजिश रचता रहता है ताकि मेरी जगह ये खुद शहकर का सुल्तान बन सके। फ्रांसीसियों ने इसे खरीदा हुआ है और ये समझता है कि उनकी मदद से ये मेरा तख्ता पलटने में कामयाब हो जाएगा। सुनील ने चुप रहना ही उचित समझा। ये शहकर की जनता को ये कहकर मेरे खिलाफ भड़काता रहता है कि मैं गद्दार हूँ, मैंने अपने देश को अंग्रेजों के हाथ बेच दिया है। अब खुद ये जनता में ये नारा बुलंद करता रहता है कि शहकर के मालिक शहकर लोग ही नहीं होने चाहिए, अंग्रेज होने चाहिए। मेरे देश की मूर्ख जनता ये नहीं समझती कि अगर मेरी जगह अबू दाऊद सुल्तान बन गया तो फर्क केवल इतना पड़ेगा कि मुल्क अंग्रेजों की जगह फ्रांसीसियों के हाथ में चला जाएगा। अगर भगवान न करे, सुनील ने झिझकते हुए पूछा, आपको कुछ हो जाए तो शेखर की गद्दी का मालिक अबू दाऊद बन जाएगा क्या? हाँ, सुल्तान बोला, इसलिए तो ये दिन रात मेरी हत्या की साजिशें करता रहता है। 2 बार मुझे जहर भरा खाना खिलाने की कोशिशें की जा चुकी हैं। एक बार मुझ पर गोली चलाई गई थी, लेकिन खुदा के शुक्र से मैं बाल बाल बच गया था।
आप जानते हैं कि इन तमाम हरकतों के पीछे अबू दाऊद का हाथ है? सुनील ने पूछा। हाँ। फिर भी आप अबू दाऊद को आज़ाद घूमने देते हैं? सुनील ने आश्चर्य से पूछा। मैं अबू दाऊद को जिंदगी भर के लिए जेल में सड़ने के लिए डाल सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा करना नहीं चाहता। क्यों? क्योंकि ऐसा करने से अबू दाऊद शेखर की जनता की निगाहों में हीरो बन जाएगा। लोग यही समझेंगे कि मैं अपने अधिकारों का अनुचित प्रयोग करके अपने भाई पर जुल्म कर रहा हूँ। अबू दाऊद को गिरफ्तार करके मैं उसके शहर को अंग्रेजों के प्रभाव से मुक्त करवाने के महान मिशन में रुकावट डाल रहा हूँ। सुनील चुप रहा। लेकिन मैं शीघ्र ही अपने इस नमक हराम भाई का सिर कुचलने में सफल हो जाऊंगा। मेरे पास अभी ऐसा कोई सबूत नहीं है जिससे ये सिद्ध हो सके कि मेरी हत्या करवाने की साजिश के पीछे मेरे भाई का हाथ है। एक बार मेरे हाथ कोई सबूत लग जाए, फिर मैं इसे चौराहे पर फांसी चढ़ा दूंगा। आप अबू दाऊद को भारत यात्रा पर अपने साथ क्यों लाए हैं? सुनील ने पूछा। ताकि मेरी गैर मौजूदगी में ये शहर में रहकर कोई हंगामा ना खड़ा कर सके, ताकि इसे खुलेआम शहर की जनता को मेरे खिलाफ भड़काने का मौका ना मिल सके। मैं अपने इस खतरनाक भाई को अपनी निगाहों के सामने ही देखना चाहता हूँ। लेकिन, सुनील हिचकता हुआ बोला, अगर इसने यहाँ आपको जान से मारने की कोशिश की तो? एक दूसरे मुल्क में आकर ये इतना बड़ा हौसला नहीं कर सकता। लेकिन फिर भी अगर मेरी भारत यात्रा के दौरान मुझे कुछ हो गया तो इसकी 100% जिम्मेदार अबू दाऊद पर होगी। सुनील चुप रहा। तुम्हारे सिक्योरिटी अफसरों के इकरार करने पर मैं तुम्हें हर समय अपने साथ रखने के लिए तैयार तो हो गया हूँ, लेकिन तुम्हारे ख्याल से क्या इस प्रकार के किसी इंतजाम से कोई फायदा हो सकता है? लेकिन सावधानी बरतने में क्या हर्ज है? सुनील ने कहा। हर्ज ये है कि इससे मेरे एकांत में खलल पड़ता है, विशेष रूप से जबकि डोरिस भी यहाँ आने वाली है। डोरिस कौन? डोरिस उस अंग्रेज की लड़की का नाम है जिससे मैं शादी करने वाला हूँ। वो राजनगर के ही एक अन्य होटल में मौजूद है। शाम होने तक मैं उसे यहाँ अपने पास बुलवा भेजूंगा। उसके बाद मेरी भारत यात्रा के दौरान वो साथ ही रहेगी। भारत से ही मैं सीधा इंग्लैंड चला जाऊंगा और वहां अंग्रेजी तौर तरीकों के अनुसार डोरिस से शादी कर लूंगा।
मैं आपकी तन्हाई में किसी प्रकार की बाधा बनने की कोशिश नहीं करूंगा। हाँ, ऐसा ही करना, सुल्तान बोला, वरना मुझे तुमको अपनी सेवाओं से मुक्त करना पड़ेगा। सुल्तान चुप हो गया और फिर नहीं बोला। शाम को डोरिस भी सुल्तान के पास सम्राट होटल में पहुंच गई। डोरिस एक खुले खुले हाथ पांव वाली लगभग 25 साल की बेहद खूबसूरत लड़की थी। कद में वो सुल्तान अहमद बिन सईद से कम से कम 1 फुट ऊंची थी। सुनील को वो बड़ी ही दुष्चरित्र और कमीनी सी औरत लगी। सुल्तान उसके मोहपाश में बुरी तरह फंसा हुआ था, लेकिन जब डोरिस उससे प्यार जताती थी या प्यार भरी बातें करती थी तो वो अभिनय करती हुई मालूम होती थी। आंतरिक रूप से उसे सुल्तान से कोई विशेष मोहब्बत मालूम नहीं होती थी। लगता था कि केवल रुतबा और दौलत हासिल करने के लिए ही उसने सुल्तान को अपने रूप जाल में फांसा हुआ था। शाम के अखबारों में सुल्तान से संबंधित एक बड़ी सेंसेशनल न्यूज़ छपी। उस न्यूज़ के अनुसार सुल्तान के पास कम से कम 50 लाख रुपए की कीमत के बेशकीमती हीरे जवाहरात थे, जो एक सफ़ेद रंग के चमड़े के छोटे से सूटकेस में बंद थे और जिस सूटकेस को सुल्तान कभी अपनी आंखों से ओझल नहीं होने देता था। वो सफ़ेद सूटकेस सुनील ने भी देखा, लेकिन उसे कभी ये नहीं सूझा था कि उसमें इतने कीमती हीरे भरे हुए होंगे। सुनील को अब अपना काम और भी कठिन मालूम होने लगा। अब उसे सुल्तान की जान के साथ साथ उसके माल की हिफाजत भी करनी होगी। हीरो के बारे में अखबारों में छप जाने से सुल्तान भी खुश नहीं था। अखबार में ये समाचार देखकर उसने अपने निजी नौकरों को बहुत डांटा था, क्योंकि अखबार वालों को हीरो की जानकारी केवल नौकरों द्वारा ही हो सकती थी। अब दाऊद हाथ में अखबार में लिए उबलता हुआ सुल्तान के कमरे में आया। अहमद, क्या ये सच है? अबू दाऊद क्रोधित स्वर से बोला। उस समय सुल्तान के कमरे में शिहाब अल जूरी और सुनील के अतिरिक्त प्रतिरक्षा विभाग का एक प्रतिनिधि बैठा था, जो सुल्तान को उसकी राजधानी की यात्रा के बारे में बताने आया था। क्या सच है? सुल्तान ने सरल स्वर से पूछा। कि तुम अपने साथ 50 लाख रुपए की कीमत के हीरे लिए फिर रहे हो? मैं अभी व्यस्त हूं, इस विषय में तुमसे फिर कभी बात करूंगा, सुल्तान बोला।
टालो मत, अबू दाऊद गरज कर बोला। मैं पूछता हूं, क्या तुम सचमुच शेखर से अपने साथ हीरे लाए हो? सुल्तान ने एक वितृष्णापूर्ण दृष्टि कमरे में मौजूद बाकी लोगों पर डाली और फिर धैर्यपूर्ण स्वर से बोला, हाँ लाया हूं। क्यों? अबू दाऊद पांव पटकता हुआ गरजा। वे तुम्हारी अपनी प्रॉपर्टी नहीं है, शेखर के शाही खजाने का माल है और उस पर सल्तनत का अधिकार है। तुम्हें शाही खजाने से इस तरह हीरे चुरा कर लाने का कोई हक नहीं है। मैं शेखर का सुल्तान हूँ। सल्तनत की हर चीज मेरी संपत्ति है। मैं उसे जिस ढंग से चाहूंगा इस्तेमाल करूंगा। किसी को मुझे रोकने का हक नहीं है। अब तुम निकलो यहां से। लेकिन अहमद एकदम उछल उछल कर खड़ा हो गया। उसके नेत्र लाल हो गए और वो क्रोध से थर थर कांपता हुआ चिंघाड़ा, गेट आउट। अबू दाऊद का दोबारा बोलने का हौसला नहीं हुआ। वो एकदम घूमा और पांव पटकता हुआ कमरे से बाहर निकल कुछ क्षण कमरे में मौत का सा सन्नाटा छाया रहा। फिर सुल्तान अपने स्थान पर बैठ गया और एक गहरी सांस लेकर शांत स्वर में बोला, I am sorry gentleman, आपने देख ही लिया होगा कि शेखर के शाही खानदान के लोग लड़ने झगड़ने के मामले में अनपढ़ और जाहिल लोगों से किसी रूप में कम नहीं है। कोई कुछ नहीं बोला। आप फरमाइए, क्या कह रहे थे आप? सुनील प्रतिरक्षा मंत्रालय के प्रतिनिधि से संबोधित हुआ। प्रतिनिधि ने खंखार कर अपना गला साफ किया और फिर झिझकते स्वर में बोला, रात को 11 बजे तक एक्सप्रेस गाड़ी राजनगर से राजधानी की ओर रवाना होती है। उस गाड़ी में आपके लिए एयर कंडीशन्ड डीलक्स कोच लगाया जा रहा है। वो गाड़ी सुबह 10 बजे राजधानी पहुंच जाएगी। राजधानी के स्टेशन पर स्वयं प्रधानमंत्री आपके स्वागत के लिए मौजूद होंगे। वहां से आपको राष्ट्रपति से मुलाकात के लिए सीधा राष्ट्रपति भवन ले जाया जाएगा। बड़ी अच्छी बात है कि गाड़ी 10 बजे राजधानी पहुंचेगी। मैं सुबह उठना खास तौर पर नापसंद करता हूं, सुल्तान मुस्कुराकर बोला। ये आपके डिलक्स कोच का नक्शा है। प्रतिनिधि एक ब्लू प्रिंट सुल्तान के सामने मेज पर फैलाता हुआ बोला। इसमें 4 कैबिन हैं, आप जिस ढंग से चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके बाकी स्टाफ को डीलक्स कोच के अगले स्लीपर कोच में स्थान दिया जा सकता है।
शायद इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, सुल्तान नक्शा देखता हुआ बोला। इस कोच में 4 कैबिन हैं। एक मुझे चाहिए, एक डोरिस के लिए, एक अबू दाऊद के लिए और एक शिहाब अल जूरी के लिए। नौकर गलियारे के फर्श पर सो जाएंगे। उनका दूसरे डिब्बे में इंतजाम हो जाएगा। कोई जरूरत नहीं, वे लोग इस प्रकार सोने के आदी हैं। लेकिन इस कोच में सुनील के लिए जगह नहीं है क्या? आपका मतलब है कि सुनील राजधानी भी आपके साथ ही जाएगा? शिहाब अल जूरी हैरानी से बोला। हाँ, सुनील मेरा दोस्त है, मैं इसे इतनी जल्दी छोड़ना नहीं चाहता, सुल्तान बोला। तो फिर वो अगले कंपार्टमेंट में सो जाएगा, शिहाब अल जूरी बोला। फिर एकदम वो सुनील की ओर घूमकर बोला, आपको तो कोई ऐतराज नहीं होगा ना? सुनील के उत्तर देने से पहले ही सुल्तान बोल पड़ा, नहीं, सुनील का प्रबंध भी इसी कोच में होना चाहिए। सुनील ने शांति की सांस ली। कैबिन काफी बड़े हैं, प्रतिनिधि बोला, और हर कैबिन में 2 बर्थ हैं। किसी के साथ कैबिन शेयर करने में हर्ज ना समझे तो इन्हें अबू दाऊद के साथ रहने दीजिए, शिहाब अल जूरी ने राय दी। शिहाब अल जूरी के कहने के ढंग से ही स्पष्ट था कि वो खुद अपने साथ तो दूसरे आदमी की मौजूदगी चाहता नहीं था। डोरिस के कैबिन का सवाल ही पैदा नहीं होता। सुल्तान अहमद को तो ऐसा सुझाव देना भी असीम नीच लगता था। केवल अबू दाऊद ही बाकी रह जाता था और वो भी शायद ऐतराज करता। अबू दाऊद को कहने की जरूरत नहीं है, सुल्तान निर्णयात्मक स्वर से बोला, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। शिहाब फिर नहीं बोला। उसके दाएं हाथ की उंगलियां मशीन की तरह तस्बीह के मनकों पर फिरने लगी। और सुल्तान ने प्रतिरक्षा मंत्रालय के प्रतिनिधि से प्रश्न किया। प्रतिनिधि ने बाकी का प्रोग्राम भी बता दिया। शाम को सिटी हॉल में सुल्तान के नागरिक अभिनंदन का आयोजन था। उसके बाद सम्राट होटल के ही विशेष रूप से सुसज्जित डाइनिंग हॉल में राष्ट्र के कुछ नेताओं और नगर के गणमान्य व्यक्तियों के साथ शाही मेहमान के लिए एक विशेष भोज का प्रबंध था। भोज के पश्चात सुल्तान स्टेशन जाएंगे और राजनगर की जनता के प्रतिनिधियों की ओर से उन्हें विदाई दी जाएगी। सुल्तान ने सहर्ष सारे प्रोग्राम को ओके कर दिया। प्रतिरक्षा मंत्रालय का प्रतिनिधि विदा हो गया। सम्राट होटल में विशेष रूप से सजाए गए डाइनिंग हॉल में भोज का आयोजन था। भोज में परोसी जाने वाली बहुत सी वस्तुएं सुल्तान के निजी रसोइये के निरीक्षण में बनाई गई थी।
सुनील की पार्टी में से केवल शिहाब अल जूरी ही एक ऐसा आदमी था जो शुरुआत से औपचारिक रूप से अतिथियों की भीड़ भाड़ में शामिल हुआ था, लेकिन जल्दी ही वो क्षमा प्रार्थना करके वापस अपने कमरे में चला गया। उसके चले जाने के बाद सुल्तान ने सुनील को बताया था कि शिहाब अल जूरी बेहद धर्मपरायण आदमी था। उसके संस्कार ऐसे नहीं थे कि वो ऐसी हंगामा खेज पार्टियों से आनंदित हो सके। भोज के बाद एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आरंभ हुआ। कार्यक्रम का आरंभ हुआ एक भारतीय नाट्यक्रम की नर्तकी के प्रदर्शन से। सुल्तान मेजर और अन्य राष्ट्रीय नेताओं के बीच में बैठा हुआ था। सुनील सुल्तान कम से कम 15 सीटें दूर बैठा हुआ था। उस स्थिति में सुनील का सुल्तान के पास बैठना संभव भी नहीं था और ना ही सुल्तान ने भी आयोजकों से इस प्रकार कोई विशेष आग्रह किया था। सुनील से थोड़ी दूर डोरिस बैठी हुई थी। अबू दाऊद उसे भीड़ भाड़ में कहीं दिखाई नहीं देता था। एकाएक किसी ने पीछे से सुनील के कंधे को छुआ। सुनील ने घूमकर देखा, अरब ड्रेस पहने हुए एक आदमी खड़ा था। शायद वो सुल्तान के नौकरों की टीम में से एक था। आपका टेलीफोन है मास्टर, अरब सिर झुकाकर बोला। तुम जानते हो मैं कौन हूँ? सुनील ने पूछा। यस मास्टर, आप his highness के मित्र हैं, मिस्टर सुनील। टेलीफोन किसका है? मालूम नहीं, मैंने पूछा नहीं मास्टर। सुनील उठ खड़ा हुआ और अरब के पीछे हो लिया। मैंने ऑपरेटर से कॉल नीचे कमरे में ट्रांसफर करवा ली है, अरब मार्गदर्शन करता हुआ बोला, ताकि आपको 8वीं मंजिल पर जाने की जहमत ना उठानी पड़े। Thank you, Sunil बोला। अरब उसे एक कमरे में ले आया। अरब ने द्वार खोला और बड़े आदरपूर्ण ढंग से शीश नवाकर खड़ा हो गया। सुनील कमरे के भीतर प्रवेश कर गया। टेलीफोन पलंग के समीप एक मेज पर पड़ा था। सुनील टेलीफोन की ओर बढ़ा। उसी क्षण उसे लगा जैसे उसके सिर पर पहाड़ आ गिरा हो। उसके नेत्रों के सामने लाल पीले सितारे नाच गए। किसी ने पीछे से उसके सिर पर कड़ी वजनी चीज का प्रहार किया था। सुनील चकराकर फर्श पर ढेर हो गया। चेतना लुप्त होने से पहले उसने कमरे का द्वार भड़ाक से बंद होने की आवाज सुनी। न जाने कितनी देर बाद उसे होश आया। उसने नेत्र खोले, लेकिन गहन अंधकार के अतिरिक्त उसे अपने आसपास कुछ भी दिखाई नहीं दिया। उसने अपने हाथ पांव हिलाने का प्रयत्न किया तो उसे मालूम हुआ कि उसकी टांगें टखनों के पास बड़ी मजबूती से एक दूसरे से बंधी हुई थी।
उसी प्रकार उसके हाथ पेट पीछे बंधे हुए थे और उसके मुंह में भी कपड़ा ठूस कर ऊपर से पट्टी बांधी हुई थी। सुनील ने पूरा जोर लगाकर मुंह से आवाज निकालने की कोशिश की, लेकिन आवाज के स्थान पर एक भारी सी गौं गौं के सिवा कुछ ना निकला। उसने अपने पांव फैलाए और वे दूसरी ओर किसी ठोस वस्तु से जा टकराए। पैरों से टटोलने पर उसे मालूम हुआ था कि वो दरवाजा था। सुनील ने जोर जोर से द्वार पर पैर पटकने आरंभ कर दिए। अगले ही क्षण दरवाजा खुला और प्रकाश की एक क्षीण सी किरण सुनील के ऊपर दौड़ गई। उस प्रकाश में सुनील इतना ही जान पाया कि वो बाथरूम में बंद था। फिर द्वार पर एक आदमी का साया दिखाई दिया। मिस्टर, साया कठोर स्वर से बोला, अगर शोर मचाने की कोशिश करोगे तो मुझे तुम्हारी खोपड़ी तोड़नी पड़ेगी। सुनील चुप रहा। साया आगे बढ़ा और फिर उसके शरीर पर झुक गया। उसने सुनील के बंधनों को टटोला और फिर जब संतुष्ट हो गया कि बंधन ढीले तो नहीं हो गए हैं, तो वो फिर सीधा खड़ा हो गया। चुपचाप पड़े रहो, साया तनिक नम्र स्वर से बोला। तुम्हें विश्वास दिलाता हूं, तुम्हें कुछ नहीं होगा। साया बाहर निकल गया। जाती बार वो फिर बाथरूम का द्वार बंद कर गया। बाथरूम में दोबारा घुप अंधकार छा गया। सुनील कुछ क्षण बिना हिले डुले फर्श पर पड़ा रहा। फिर उसने स्वयं को बंधन मुक्त करने की लंबी और बोरिंग क्रिया आरंभ कर दी। वो अपने हाथों को उमेट कर एक विशेष स्थिति में ले आया और फिर उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी को दीवार के साथ सुलाकर उसके एक विशेष भाग पर दबाव डाला। घड़ी के खोल में से एक पतला ब्लेड जैसा पैना चाकू बाहर निकल आया। उसने अपनी कलाइयों को इस प्रकार उमेटा कि चाकू का फल रस्सियों के संपर्क में आ गया। वो अपनी कलाइयों को धीरे धीरे मरोड़ने लगा। चाकू का नाजुक फल धीरे धीरे रस्सी पर रगड़ खाने लगा। एक सदी जितना समय गुजर जाने के बाद सुनील को रस्सी का एक बंद टूटता हुआ महसूस हुआ। उसने अपना शरीर ढीला छोड़ दिया और लंबी लंबी सांसें लेने लगा। इस प्रकार के बंधन काट पाने के लिए एक लंबे समय और भारी धैर्य की जरूरत होती थी। थोड़ी देर बाद वो फिर बंधन काटने के भागीरथ प्रयत्न में जुट गया। उसी क्षण कमरे का द्वार दोबारा खुला और एक साया फिर बाथरूम में प्रविष्ट हुआ। सुनील ने हाथ पांव ढीले छोड़ दिए और नेत्र बंद कर लिए। अगर उस आदमी को पता लग गया कि वो अपने बंधन किसी हद तक काटने में सफल हो गया है तो।
साया उसके समीप पहुंचा। फिर उसने अपने जूते की ठोकर से सुनील की पसलियों को टटोला। सुनील ने नेत्र खोल दिए और फिर उसने अपने शरीर को साय की ठोकर से परे सरका लिया। साथ ही उसके मुंह से गों गों की विरोधपूर्ण आवाज निकली। साया नीचे झुका। पहले उसने उसके मुंह पर बंधी हुई पट्टी को टटोला, फिर उसने उसके पैरों के बंधन को चेक किया। फिर उसका हाथ सुनील की कलाइयों की ओर बढ़ा। सुनील ने अपनी कलाइयों को अपने शरीर के नीचे दबा लिया। साई ने एक ही झटके से उसके शरीर को उलट दिया। अगले ही क्षण साई के मुंह से एक आश्चर्य भरी सिसकारी निकल गई। वो एकदम उठ खड़ा हुआ। फिर साई का दायां पांव हवा में घूमा और पूरी शक्ति से सुनील की पसलियों से टकराया। उस प्रहार से बच पाना असंभव था। सुनील पीड़ा से बिलबिला उठा। उसी स्थान पर साई के जूते की दूसरी ठोकर पहले से भी ज्यादा जोर से टकराई। सुनील के चेहरे पर वेदना के तीव्र भाव उभरे। उसकी आंखों के आगे अंधकार छाने लगा। तीसरी ठोकर सबसे अधिक प्रचंड थी। उस ठोकर के झटके से सुनील का शरीर कम से कम 1 फुट पीछे छिटक गया, लेकिन इस बार उसे पहले जितनी पीड़ा महसूस नहीं हुई, क्योंकि फौरन वो होश खो बैठा। जब उसे होश आया तो उसकी पसलियां ताजे जख्म की तरह दुख रही थी। उसने अपनी कलाई पर बंधी रस्सियों को अनुभव किया। उसकी कलाइयां नई रस्सियों से बांध दी गई थी और उसकी कलाई पर से उसकी घड़ी गायब थी। बाहर कमरे में से किसी प्रकार की आवाज नहीं आ रही थी। सुनील कुछ क्षण बिना हिले डुले नेत्र बंद किए हुए पड़ा रहा। उसकी पसलियां अब भी बुरी तरह दुख रही थी, लेकिन सुनील दर्द की परवाह किए बिना दोबारा अपनी कलाइयों के बंधन ढीले करने में जुट गया। कई घंटे गुजर गए। उसकी कलाई पर बंधी रस्सियां टस से मस नहीं हुई। हताश होकर सुनील ने अपना शरीर ढीला छोड़ दिया। सवेरा हो गया। सुबह के प्रकाश की किरणें बाथरूम की खिड़की के शीशों से भीतर फूटने लगी। उसी क्षण सुनील को बाहर के कमरे में किसी की उपस्थिति की आहट सुनाई दी। सुनील अपने एक दूसरे के साथ बंधे हुए पैर जोर जोर से दरवाजे के साथ टकराने लगा। कमरे के बाहर से आने वाली आहट एकदम बंद हो गई। सुनील पूर्ववत द्वार प्रहार करता रहा।
फिर दूसरी ओर से किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। कोई बाथरूम के द्वार के समीप पहुंचा। फिर द्वार की नॉब घूमी और धीरे धीरे द्वार खुलने लगा। द्वार पूरा खुला तो सुनील की दृष्टि सम्राट होटल के एक वेटर पर पड़ी। सुनील के मुंह से फिर गो गो की आवाज निकलने लगी और वो अपने हाथ पांव पटक कर वेटर को अपने बंधन खोलने का संकेत देने लगा। भय और आतंक से वेटर के नेत्र फैल गए। उसके मुंह से एक हल्की सी सिसकारी निकली और वो उल्टे पांव वहां से भाग खड़ा हुआ। सुनील निराश हो गया। उसने फिर अपने हाथ पांव ढीले छोड़ दिए। लगभग 5 मिनट बाद वही वेटर फिर भागता हुआ कमरे में प्रविष्ट हुआ। इस बार उसके साथ एक लगभग 50 साल का सूट बूट धारी आदमी था। सुनील उसे पहचानता था। वो होटल का मैनेजर था। वेटर और मैनेजर ने मिलकर जल्दी जल्दी सुनील के बंधन खोल दिए। फिर उन्होंने उसकी बगलों में हाथ डालकर उसे अपने पैरों पर खड़ा करने का प्रयत्न किया, लेकिन कई घंटे लगातार बंधे रहने की वजह से सुनील के अंग में रक्त का प्रवाह इस हद तक रुक चुका था कि सुनील के पांव उसके शरीर का भार नहीं संभाल पा रहे थे। कितनी ही देर वेटर और मैनेजर मिलकर उसके शरीर के विभिन्न अंगों को हथेलियों से रगड़ते रहे। अंत में सुनील की जुबान खुली, पानी। वेटर झपटकर पानी ले आया। सुनील ने कांपते हाथों से गिलास थामा और गटागट पी गया। उसने गिलास वेटर को थमा दिया और लंबी लंबी सांसें लेने लगा। क्या हुआ था मिस्टर सुनील? मैनेजर ने व्यग्र स्वर से पूछा। शायद वो सुनील को जानता था। सुल्तान अहमद बिन सईद कैसे हैं? मैनेजर के प्रश्न का उत्तर देने के स्थान पर सुनील ने पूछा। कैसे हैं? क्या मतलब? मैनेजर हैरानी से बोला। मम मेरा मतलब है उन पर किसी प्रकार का आक्रमण। सवाल ही नहीं पैदा होता, मैनेजर बोला। पुलिस और CID की इतनी बड़ी सुरक्षा के बावजूद कौन आदमी सुल्तान का अहित करने का साहस कर सकता है? सुल्तान अपने दल के साथ राजनगर रेलवे स्टेशन से सकुशल प्रस्थान कर गए हैं सुनील साहब। मैं खुद उन्हें ट्रेन पर विदा करने गया था और ट्रेन पर भी सीक्रेट सर्विस के लोगों का भरपूर पहरा है।
सुनील की जान में जान आई। उसने छुटकारे की एक गहन निश्वास ली। शायद शत्रुओं का दाव नहीं चल पाया था। लेकिन आप इस हालत में कैसे पहुंच गए? मैनेजर ने पूछा। सुनील ने उसे सब बता दिया। आपको जो आदमी फोन के लिए बुलाने आया था वहां अरब ड्रेस में था? मैनेजर ने पूछा। हाँ। और सूरत से भी अरब ही लगता था क्या? हाँ। लेकिन होटल में सुल्तान की पार्टी के लोगों के अतिरिक्त कोई भी ड्रेस में नहीं था। सुल्तान की पार्टी में 6 अरब नौकर थे, जिनमें से 3 सुल्तान से संबंधित थे, 2 अबू दाऊद से और 1 शिहाब अल जूरी से। उन नौकरों में से तो कोई बुलाकर नहीं ले गया था आपको? मैं कह नहीं सकता, सुनील ने कहा। जो आदमी मुझे बुलाने आया था मैंने ठीक से उसकी सूरत नहीं देखी थी और ना ही मैंने सुल्तान की पार्टी के 6 नौकरों को अच्छी तरह से देखा है। कमाल है, भरे पूरे होटल में ऐसी घटना हो गई और किसी को खबर भी नहीं हुई। ये कमरा आपने किसको दिया हुआ था? सुनील ने पूछा। किसी को भी नहीं, मैनेजर बोला। ये कमरा तो खाली था। आज ये किसी को दिया जाने वाला था, इसलिए वेटर सफाई करने आया था और यहाँ आप इस हालत में मिल गए। सुनील विचारपूर्ण मुद्रा बनाए चुपचाप बैठा रहा। लेकिन किसी ने आपकी ऐसी हालत क्यों की? मैनेजर हैरानी भरे स्वर से बोला। मैं सुल्तान के साथ डीलक्स कोच में उन्हीं के कैबिन में राजधानी तक सफर करने वाला था। शायद कोई ये नहीं चाहता था कि मैं सुल्तान के साथ सफर करूं। लेकिन क्यों? भगवान जाने। मैं पुलिस को फोन करूं क्या? नहीं, कोई जरूरत नहीं। सुनील अपने स्थान से उठ खड़ा हुआ। उसी क्षण उसकी दृष्टि कमरे के दूसरे कोने में रखी एक छोटी सी तिपाई पर पड़ी। तिपाई पर उसकी मोजर रिवॉल्वर और घड़ी पड़ी थी। सुनील लंबे डग भरता हुआ तिपाई के समीप पहुंचा और उसने दोनों चीजें उठा ली। ये, मैनेजर ने कहना चाहा। ये दोनों मेरी चीजें हैं, सुनील बोला। रिवॉल्वर भी? हाँ। मैनेजर विचित्र नेत्रों से सुनील को घूरने लगा। Thank you for the rescue, Sunil बोला। लंबे डग भरता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। वो होटल की लॉबी में से होता हुआ होटल से बाहर निकल गया। होटल की लॉबी में मौजूद लोग उसे बुरी तरह घूर रहे थे। वजह सुनील का हुलिया था। उसके सूट में सिलवटें पड़ी थी, कमीज मैली हो गई थी और उसका कॉलर बुरी तरह मुड़ा तुड़ा हुआ था। टाई की नॉट ढीली थी और वो एक मैली धज्जी की तरह गले में लटक रही थी। उसके बाल बिखरे हुए थे और चेहरा उजड़ा हुआ मालूम हो रहा था।
सम्राट जैसे महंगे होटल के नफासत पसंद मेहमान उसे यूं नाक सिकोड़ कर देख रहे थे जैसे कोई बेहद अवांछित व्यक्ति जानबूझकर होटल का वातावरण बिगाड़ने के लिए वहां घुस आया हो। सुनील लोगों की निगाहों की परवाह किए बिना बाहर सड़क पर आ गया। एकाएक उसे अपने पर्स का ख्याल आया। उसने जेब टटोली, पर्स जेब में मौजूद था। उसने जेब से पर्स निकाला और उसे खोलकर देखा। पर्स को छेड़ा नहीं गया था। शायद उसे गिरफ्तार करने वालों को उसकी जेब में मौजूद रुपए या उसकी कीमती घड़ी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। होटल की बगल में ही कॉल टैक्स का पेट्रोल पंप था, जहां डाक तार विभाग का नीला बोर्ड टंगा दिखाई दे रहा था, जिस पर लिखा था, आप यहां से स्थानीय टेलीफोन कर सकते हैं। सुनील ने जेब से 10-10 पैसे के दो सिक्के निकाल लिए और फोन के समीप पहुंच गया। उसने कर्नल मुखर्जी का नंबर डायल किया। कुछ देर दूसरी ओर घंटी बजती रही और फिर किसी ने रिसीवर उठा लिया। राजनगर 88321। सुनील ने कॉइन बॉक्स में सिक्के डालने के बाद व्यग्रता से पूछा। यस, दूसरी ओर से उसे कर्नल मुखर्जी की आवाज़ सुनाई दी। सर, क्या आप आवाज़ से पहचान सकते हैं कि मैं कौन बोल रहा हूँ? कुछ क्षण दूसरी ओर से कोई आवाज़ नहीं आई और फिर मुखर्जी का तनिक विचलित स्वर सुनाई दिया, तुम कहाँ से बोल रहे हो? मैं राजनगर में ही हूँ सर। क्या? मुखर्जी का हैरानी भरा स्वर सुनाई दिया। तुम्हें तो इस समय रेलगाड़ी में शाही मेहमान के साथ होना चाहिए था। बहुत गड़बड़ हो गई है सर, सुनील खेदपूर्ण स्वर में बोला। मैं सारी बात आपको बाद में बताऊंगा। सर, इस समय 8:15 बजे हैं। शाही मेहमान की रेलगाड़ी 10 बजे राजधानी पहुंचेगी। क्या कोई ऐसा इंतजाम संभव है जिससे मैं रेलगाड़ी से पहले राजधानी पहुंच जाऊं? फैसला करने में मुखर्जी ने केवल एक क्षण लगाया। वे बोले, तुम हवाई अड्डे पर पहुंचो, मैं आता हूं। राइट सर, सुनील बोला और रिसीवर को हुक पर लटका कर बाहर निकल आया। कर्नल मुखर्जी का इंतजाम बड़ा पक्का था। राजनगर से वायुसेना का एक हवाई जहाज मुखर्जी और सुनील को राजधानी के एयरोड्रम पर ले आया। वहां गृह मंत्रालय की एक गाड़ी पहले से ही उनकी प्रतीक्षा कर रही थी।
जिस समय मुखर्जी और सुनील कार से रेलवे स्टेशन के सामने उतरे, उस समय 10 बजने में केवल 2 मिनट शेष थे। रेलवे स्टेशन पर पुलिस का कड़ा पहरा था। मुखर्जी ने आगे बढ़कर पुलिस के एक उच्चाधिकारी को अपना परिचय दिया और फिर किसी ने उन्हें भीतर जाने से नहीं रोका। राजधानी के स्टेशन पर एक विचित्र प्लेटफॉर्म था जो केवल देश के राष्ट्रपति और अन्य बड़े नेताओं द्वारा ही प्रधानमंत्री शाही मेहमान के स्वागत के लिए मौजूद थी। उसी क्षण ट्रेन ने रेलवे स्टेशन की हद में प्रवेश किया। गाड़ी थोड़ी देर रेंगती रहने के बाद रुक गई। शाही मेहमान का डिलक्स कोच ठीक उस स्थान के सामने आकर रुका जहां प्रधानमंत्री और देश के अन्य नेता सुल्तान के स्वागत के लिए खड़े थे। तत्काल ही कोच के मुख्य द्वार पर अपनी अरब वेशभूषा में सुसज्जित शिहाब अल जूरी और अबू दाऊद दिखाई दिए। दोनों नीचे प्लेटफॉर्म पर उतर आए। मंत्रालय के एक उच्चाधिकारी ने आगे बढ़कर उनका स्वागत किया और सुल्तान के बारे में पूछा। His highness अभी अभी अपने कैबिन में है, शिहाब अल जूरी ने बताया। सुनील की जान में जान आई। लोग प्रतीक्षा करने लगे। 5 मिनट गुजर गए। सुल्तान अहमद बिन सईद के दर्शन नहीं हुए। सुनील फिर चिंतित हो उठा। सुल्तान इतनी देर क्यों लगा रहा है? उसने मुखर्जी से पूछा। सुल्तान कोई छोटा मोटा आदमी थोड़े ही है, मुखर्जी तनिक व्यंग्यपूर्ण स्वर में फुसफुसाए। एक पूरी हुकूमत का मालिक है, फिर उसका मिजाज भी तो शहंशाहों जैसा ही होगा। कैबिन में बैठा अपनी हीरो वाली पगड़ी ठीक कर रहा होगा। उसे इस बात की परवाह करने की क्या जरूरत है कि स्वयं प्रधानमंत्री प्लेटफॉर्म पर उनके स्वागत के लिए खड़े हैं। सुनील चुप रहा। 5 मिनट और गुजर गए। सबके चेहरे पर व्यग्रता की स्पष्ट छाप दिखाई देने लगी। By God, these eastern rulers have no sense of time, उनकी बगल में खड़ा एक विदेशी बड़बड़ाया। तुम यहीं ठहरो, मुखर्जी बोले, मैं पता करता हूँ क्या बात है। सुनील ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। मुखर्जी आगे बढ़ गए। फिर सुनील ने शिहाब अल जूरी को दोबारा कोच में प्रवेश करते देखा। थोड़ी देर बाद ही वो वापस बाहर आया। His highness के कैबिन का द्वार भीतर से बंद है, शिहाब अल जूरी बेहद चिंतित स्वर से बोला। मैंने द्वार खटखटाया है, लेकिन भीतर से कोई उत्तर नहीं मिला है। मुझे भय है his highness को कुछ हो ना गया हो। क्या हो सकता है उन्हें? किसी ने प्रश्न किया।
His highness को कभी कभी मूर्छा का दौरा पड़ जाता है। उसके बाद कई लोग एक साथ बोलने लगे। मुखर्जी वापस सुनील के पास आए। आओ मेरे साथ, मुखर्जी बोले। सुल्तान के कैबिन का द्वार दूसरी चाबी से खोलने की कोशिश की जा रही है। सुनील मुखर्जी के साथ कोच में घुस गया। सुनील ने देखा अबू दाऊद प्लेटफॉर्म पर खड़ा था। उसके चेहरे पर किसी प्रकार की चिंता का भाव नहीं था। एकाएक सुनील को सुल्तान अहमद के शब्द याद आ गए। अगर मेरी भारत यात्रा के दौरान मुझे कुछ हो गया, सुल्तान ने कहा था, तो इसकी 100% जिम्मेदारी अबू दाऊद पर होगी। सुल्तान के कैबिन का द्वार खोला गया। कैबिन खाली था। शिहाब अल-जूरी लपक कर कैबिन से संबंधित बगल के एक छोटे से कैबिन में घुस गया। उस कैबिन के एक भाग में टॉयलेट रूम था और दूसरे में शॉवर बाथ था। दोनों भागों को बीच में से एक पर्दे द्वारा विभक्त किया गया था। छोटा कैबिन भी खाली था। एक क्षण तो किसी के चेहरे पर कोई भाव नहीं आया। सब मूर्खों की तरह एक दूसरे का मुंह देखते रहे। फिर शुरुआत शिहाब अल-जूरी ने की। अल्लाह अल्लाह, वो जोर जोर से तस्बीह फेरता हुआ बड़े व्यथापूर्ण स्वर से चिल्लाया, मेरे मालिक को क्या हो गया? पलक झपकते ही जंगल की आग की तरह ये समाचार चारों तरफ फैल गया कि सुल्तान अपने कैबिन में नहीं है। सुल्तान के गायब हो जाने का समाचार सुनते ही सीक्रेट सर्विस के उन दो अधिकारियों के हाथ पांव फूल गए जिन्होंने सुल्तान की सुरक्षा की खातिर राजनगर से राजधानी तक सुल्तान के डीलक्स कोच में ही सफर किया था। एकाएक सुनील को डोरिस का ख्याल आया। वो भी तो इसी कोच में सुल्तान के साथ राजधानी में आ रही थी। सुल्तान के गायब हो जाने की वजह से डोरिस की ओर किसी का ध्यान ही नहीं गया था। सुनील ने सीक्रेट सर्विस के दो अधिकारियों में से एक को पकड़ लिया। सुल्तान के साथ अंग्रेज महिला भी तो इसी कोच में सफर कर रही थी, सुनील ने पूछा। जी हाँ, उत्तर मिला, मिस डोरिस। वो कहाँ गई? वो तो पिछले स्टेशन पर उतर गई थी। क्या? सुनील हैरानी से बोला। हाँ, लेकिन क्यों? मुझे नहीं मालूम, ना ही मैंने पूछा था। गाड़ी रामगंज के स्टेशन पर रुकी तो वे कैबिन से निकलकर गलियारे में आ गई थी। उन्होंने वहीं उतर जाने की इच्छा व्यक्त की थी। मेरे कोई प्रश्न करने का सवाल ही नहीं था। मैंने कोच का द्वार खोल दिया था और उनका सामान प्लेटफॉर्म पर रख दिया था। क्या सामान था उनके पास? सफेद रंग के चमड़े के 3 सूटकेस थे।
सुल्तान, शिहाब अल जूरी या अबू दाऊद में से किसी ने डोरिस को रामगंज के स्टेशन पर उतरते देखा था क्या? शायद नहीं। उस समय सब लोग अपने अपने कैबिनों में बंद थे। राजनगर से यात्रा आरंभ होने पर कोई असाधारण घटना तो नहीं घटी थी? जी नहीं, बड़े स्वाभाविक ढंग से सफर आरंभ हुआ था। गड़बड़ की कोई गुंजाइश ही नहीं थी। मैं और मेरा साथी दोनों रात भर बिना एक पल के लिए भी आंख बंद किए कोच की निगरानी करते रहे थे। कोच से बाहर निकलने के लिए कोच के एक ही कोने में आमने सामने दो दरवाजे हैं। दोनों पर मैंने ताला लगाया हुआ था और चाबी मेरे पास थी। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि ये करिश्मा कैसे हो गया। सुल्तान तो लगता है किसी जादू के जोर से रेलगाड़ी में से गायब हो गए हैं। सुल्तान को तुमने आखिरी बार कब देखा था? सुनील ने पूछा। सुल्तान को आखिरी बार मैंने रात के लगभग 12 बजे देखा था। वे अपने कैबिन में से निकले थे और उन्होंने बाहर आकर मिस डोरिस के कैबिन का द्वार खटखटाया था। मिस डोरिस का कैबिन सुल्तान के कैबिन के बगल में ही था। दोनों कैबिनों के बीच में भी एक दरवाजा है, लेकिन फिर भी न जाने क्यों सुल्तान ने बाहर आकर गलियारे वाला द्वार खटखटाना उचित समझा था। द्वार तत्काल ही खुल गया था और सुल्तान डोरिस के कैबिन में प्रवेश कर गए थे। फिर तुमने सुल्तान को डोरिस के कैबिन से बाहर निकलते भी देखा था क्या? हाँ। क्या मतलब? सुनील तीव्र स्वर में बोला। दरअसल हम लोग कोई गलियारे की निगरानी तो कर नहीं रहे थे, उत्तर मिला। मैं और मेरा साथी तो द्वार के पास जो खुली जगह है वहां बैठे रहते थे। वहां से गलियारा दिखाई नहीं देता है। बीच में थोड़ा थोड़ी देर बाद उठकर हम दबे पांव गलियारे का एक राउंड लगा जाते थे। पहली बार संयोगवश हमारी सुल्तान पर नजर पड़ गई। बाद में सुल्तान गलियारे में होकर अपने कमरे में गए या दोनों कैबिनों के बीच के दरवाजे से ही अपने कैबिन में चले गए, हमें नहीं मालूम। या शायद वो अपने कैबिन में गए ही ना हो। संभव है। तुमने सारी रात में गलियारे में किसी और को देखा था, विशेष रूप से अबू दाऊद, शिहाब अल-जूरी या डोरिस में से किसी को? अबू दाऊद को देखा था। कब? रात को लगभग 1 बजे। वो गलियारे में खड़ा था। उसी समय मैं गलियारे का चक्कर लगाने के लिए निकला था, इसलिए मैंने उसे देख लिया था। गलियारे में क्या कर रहा था वो?
उसका कथन था कि वो मुझे ही तलाश कर रहा था। क्यों? वो कॉफी पीना चाहता था। रात के 1 बजे? जी हाँ। फिर मैंने डाइनिंग कार में से उसे कॉफी मंगवा दी थी। अब एक बात का जरा सोचकर जवाब दो, सुनील बोला। तुम्हें उसके व्यवहार में कोई असाधारण बात दिखाई दी थी क्या? वो हिचकिचाया। हिचकिचाने की जरूरत नहीं, सुनील बोला। सुल्तान के गायब हो जाने के रहस्य का पर्दा उठाने के लिए छोटी से छोटी बात भी बड़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। अबू दाऊद से सामना होने पर मुझे ऐसा लगा था, वो फिर भी हिचकिचाहट भरे स्वर में बोला, जैसे वो एकाएक मुझे गलियारे में देखकर हड़बड़ा गया था और मेरा ख्याल है कि अपनी हड़बड़ाहट छुपाने के लिए उसने खामखा ही मुझे कॉफी का ऑर्डर दे डाला था। और ऐसी कोई बात जो तुम्हारी नज़र में महत्वपूर्ण रही हो? वो सोचने लगा। सुनील धैर्य से उसके दोबारा बोलने की प्रतीक्षा करने लगा। एक बात मेरे दिमाग में थोड़ी सी खटकी तो थी, अंत में वो बोला, लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि मुझे धोखा हुआ हो। क्या? मेरा ख्याल है कि जब डोरिस राजनगर से गाड़ी में सवार हुई थी, उस समय उसके पास सफेद रंग के चमड़े के 2 सूटकेस थे, लेकिन जब वो रामगंज के स्टेशन पर उतरी थी उस समय उसके पास 3 सूटकेस थे। एकाएक सुनील के नेत्रों के सामने सुल्तान का हीरे जवाहरातों वाला सफेद सूटकेस घूम गया। तीनों सूटकेस एक ही टाइप के थे क्या? उसने पूछा। हाँ। और साइज में भी एक जैसे थे? नहीं, एक सूटकेस बाकी 2 सूटकेसों से छोटा था। सुनील कुछ क्षण विचारपूर्ण मुद्रा बनाए चुपचाप खड़ा रहा। तुम्हारा नाम क्या है? अंत में सुनील ने पूछा। वाजपेयी, उत्तर मिला। ओके वाजपेयी, मैं तुमसे फिर बात करूंगा। ओके। सुनील वाजपेयी को वहीं खड़ा छोड़कर सुल्तान के कैबिन की ओर बढ़ा। कैबिन में पुलिस और सीक्रेट सर्विस के आदमी छानबीन कर रहे थे। कैबिन में ही एक और मुखर्जी भी खड़े थे। सुनील मुखर्जी के समीप जा खड़ा हुआ। कहाँ चले गए थे? मुखर्जी ने धीमे स्वर से पूछा। मैं सीक्रेट सर्विस के उन आदमियों में से एक से बात कर रहा था जिन्होंने राजनगर से यहाँ तक इसी कोच में सफर किया था। कुछ हासिल हुआ क्या?
कोई विशेष बात नहीं, आप एक बात का पता लगवाइए सर। क्या? सुल्तान के पास शाही के हीरे जवाहरातों से भरा हुआ सफेद रंग का एक छोटा सा सूटकेस था। क्या वो अभी भी सुल्तान के सामान में मौजूद है? मैं अभी पता लगवाता हूँ, मुखर्जी बोले और आगे बढ़कर पुलिस के एक अधिकारी से बात करने लगे। सुल्तान के सामान को चेक किया गया। सूटकेस गायब था। हीरो के सूटकेस के गायब होने की बात भी तत्काल सबको मालूम हो गई। अबू दाऊद को जब ये बात मालूम हुई तो वो क्रोध से बिफर पड़ा और वो भारत सरकार के सुरक्षा अधिकारियों को बुरी तरह कोसने लगा। सर, सुनील ने मुखर्जी को बताया, सुल्तान की प्रेमिका डोरिस न जाने क्यों गाड़ी से रामगंज के स्टेशन पर ही उतर गई है। सीक्रेट सर्विस के वाजपेयी से मालूम बातों से मुझे ऐसा संकेत मिला है कि हीरो का सूटकेस डोरिस ले गई है। आप डोरिस की तलाश करवाइए। अच्छा, यहाँ कोई सूत्र मिला है क्या? अभी काम हो रहा है, मुखर्जी ने बताया। कैबिन के विभिन्न भागों में से उंगलियों के निशान वगैरह डेवलप के लिए जा रहे हैं। सुल्तान के बिस्तर की हालत को देखकर मालूम होता है कि सुल्तान उस पर सोया नहीं था। मतलब ये कि सोने की नौबत आने से पहले ही सुल्तान कहीं गायब हो गया था, ऐसा ही मालूम होता है। उसी क्षण सुनील ने देखा एक आदमी एक कैंची की सहायता से कैबिन के फर्श पर बिछे कालीन को बीच से काट रहा था। ये कालीन क्यों काटा जा रहा है? सुनील ने पूछा। कालीन पर कोई तरल पदार्थ बिखरा है। कालीन के उतने टुकड़े को काटकर पुलिस लेबोरेटरी में भेजा जा रहा है, जहां टेस्ट करके ये पता लगाया जाएगा कि ये तरल पदार्थ क्या है। गंध वगैरह से कुछ मालूम नहीं हुआ क्या? गलीचे में से हल्की सी सौंफ जैसी गंध आ रही है, लेकिन कोई उस गंध को पहचान नहीं पाया। हल्की सी सोप जैसी गंध? हाँ, तुम पहचानते हो क्या ऐसी किसी गंध को? सुल्तान ग्लेनॉडरी नाम की एक विशेष प्रकार की विस्की पीता है, जो फ्रांस की एक कंपनी केवल उसी के लिए बनाती है। सम्राट होटल में सुल्तान से उस विस्की का एक पैग मुझे भी पिलाया था। उस विस्की में से हल्की सी सौंफ की गंध आती है। फिर तो गलीचे पर किसी प्रकार वो विस्की ही बिखर गई होगी, यही संभव मालूम होता है। तब तक गलीचे का टुकड़ा काटा जा चुका था। मुखर्जी के संकेत पर सुनील ने वो टुकड़ा अपने हाथ में ले लिया और उसे सूंघ कर देखा। उसमें से निश्चय ही ग्लेनॉडरी विस्की गंध आ रही थी। सुनील ने टुकड़ा वापस लौटा दिया।
सुल्तान शिहाब अल जूरी से छुप कर विस्की पीता था, सुनील बोला, और अपनी विस्की की बोतल भी शिहाब अल जूरी की नजरों से छुपाकर रखता था ताकि शिहाब अल जूरी की धार्मिक भावनाओं को ठेस ना पहुंचे। सम्राट होटल में उसने बोतल को बाथरूम में छुपाया हुआ था। संभव है यहाँ भी बाथरूम में ग्लेनॉडरी विस्की की बोतल मौजूद हो। बाथरूम की तलाशी ली गई। वहां विस्की की बोतल तो नहीं मिली, लेकिन बाथरूम में रखे आइस बॉक्स के पानी में तैरता हुआ एक चौकोर कागज मिला, जो वास्तव में ग्लेनॉडरी विस्की का लेबल था। प्रत्यक्ष था कि सुल्तान ने अपनी विस्की की बोतल उस आइस बॉक्स में रखी थी, लेकिन सुल्तान के सारे कैबिन की भरपूर तलाशी के बावजूद भी बोतल के कहीं दर्शन नहीं हुए। बोतल कहाँ गई? संभव है, सुनील ने सुझाया, कि सुल्तान ने बोतल की सारी विस्की पी ली हो या बोतल की सारी विस्की फर्श पर बिछे कालीन पर बिखर गई हो और फिर सुल्तान ने खाली बोतल उठाकर खिड़की के रास्ते चलती हुई गाड़ी में से बाहर फेंक दी हो। ऐसा ही हुआ होगा, कर्नल मुखर्जी बोले। वे लोग पर्दा हटाकर छोटे कैबिन के उस भाग में आ गए जिसमें शॉवर लगा हुआ था। पुलिस को वहां कोई सूत्र नहीं मिला। नहाने के साबुन का एक टुकड़ा कैबिन के फर्श पर गिर पड़ा था। एक पुलिस अधिकारी ने साबुन का वो टुकड़ा उठा लिया और उसे दीवार के साथ लगी साबुन रखने के लिए प्रयुक्त होने वाली ट्रे में रख दिया। सुनील ने देखा साबुन का टुकड़ा हल्का सा कुचल गया था। ऐसा लगता था जैसे असावधानीवश उस पर किसी का पांव पड़ गया था। सुनील ने सबकी नजर बचाकर ट्रे पर से वो टुकड़ा उठाया और अपनी जेब में डाल दिया। मुखर्जी ने उसे साबुन जेब में डालते देखा, लेकिन मुंह से कुछ नहीं बोले। फिर नौकरों को बुलाया गया। सुल्तान की पार्टी के 6 नौकरों से अधिकारियों ने भरपूर सवाल किए, लेकिन नतीजा कुछ भी ना निकला। सारे नौकर रात भर घोड़े बेचकर सोते रहे थे। सुल्तान के कैबिन में क्या हुआ किसी को कुछ खबर नहीं थी। जब नौकर लौटने वाले थे तो एकाएक सुनील ने प्रश्न किया, तुम में से सुल्तान की विस्की कौन रखता था? कुछ क्षण तक कोई कुछ नहीं बोला। फिर एक नौकर आगे बढ़कर बोला, मैं रखता था। क्या नाम है तुम्हारा? करामत अली। क्या सुल्तान की विस्की की कोई बोतल फर्श पर गिरकर टूट गई थी?
कोई बोतल टूटी तो नहीं थी मालिक, लेकिन। और करामत अली हिचकिचाने लगा। लेकिन क्या? सुल्तान की विस्की की एक बोतल चोरी हो गई थी। चोरी हो गई थी? कब, कैसे? सम्राट होटल से चलने से पहले his Highness ने मुझे ग्लेनॉडरी विस्की की 4 बोतलें दी थी। मैंने वो बोतलें ट्रेन में आकर कैबिनों की कतार के सिरे पर बनी छोटी सी पेंट्री के एक शेल्फ में रख दी थी। ट्रेन में आने के 1 घंटे बाद his Highness ने मुझसे विस्की की एक बोतल मंगवाई थी। मैं शेल्फ में से विस्की निकालने गया तो देखा वहां 4 के स्थान पर केवल 3 बोतलें पड़ी थी। क्या मतलब? सुनील ने तीव्र स्वर से पूछा। एक बोतल चोरी हो गई थी मालिक, करामत अली सिर झुकाकर बोला। कौन ले गया? मालूम नहीं, मैं कई सालों से his Highness की सेवा में हूँ। ये पहला मौका था जब ऐसी घटना हुई थी। तुमने बोतलें कहाँ रखी थी? ये बात किस किस को मालूम थी? मेरे ख्याल से तो किसी को भी मालूम नहीं थी। तुमने इस चोरी की बात सुल्तान को बताई थी क्या? जी हाँ। सुल्तान पर इस बात की क्या प्रतिक्रिया हुई थी? वे बहुत नाराज हुए थे। उन्होंने एक एक को बुलाकर डांटा था और चोरी के बारे में पूछा था, लेकिन ये मालूम नहीं हो सका था कि बोतल किसने चुराई है। सुल्तान ने अबू दाऊद से भी चोरी के बारे में पूछा था क्या? हाँ मालिक, और इस बात पर शहजादा बहुत नाराज भी हुआ था कि उसको चोर समझा जा रहा है। तुम्हारे ख्याल से विस्की की बोतल कौन चुरा सकता है? मेरे ख्याल से तो कोई नहीं चुरा सकता है। नौकरों का तो विस्की की ओर गलत निगाहों से देखने का हौसला नहीं हो सकता। शाही इमाम शिहाब अल ज़ूरी तो विस्की का जिक्र भी आने से अल्लाह को याद करने लगते हैं। वे तो विस्की को हाथ भी नहीं लगाएंगे। शहजादा अबू दाऊद और मिस डोरिस मुझसे मांग कर बोतल ले सकते थे। बाकी रह जाते हैं आपके दो सरकारी आदमी, उनका विस्की चुराने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो फिर बोतल कहाँ गई? अल्लाह जाने। अच्छी बात है, तुम जाओ। करामत अली छुटकारे की गहरी सांस लेता हुआ वहां से चला गया। उसके बाद सारे डीलक्स कोच की तलाशी की बारी आई। अधिकारियों ने नौकरों को कोच से बाहर निकाल दिया और शिहाब अल ज़ूरी और अबू दाऊद से प्रार्थना की कि वे थोड़ी देर के लिए रेलवे स्टेशन के रिटायरिंग रूम में चले जाएं। शिहाब अल ज़ूरी को तो इसमें कोई ऐतराज वाली बात नहीं दिखाई दी और वो फौरन अपना कैबिन छोड़कर रिटायरिंग रूम में जाने के लिए तैयार हो गया। लेकिन अबू दाऊद भड़क उठा। मैं अपने कैबिन में ही रहूंगा, वो बोला।
मैं आपको विश्वास दिलाता हूं साहब, सुप्रिंटेंडेंट कपूर बोला, कि रिटायरिंग रूम भी कैबिन जितना ही आरामदेह है। होगा, फिलहाल यहीं रहना चाहता हूं मैं। लेकिन क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोग तलाशी के बहाने मेरी निजी चीजों से छेड़खानी करें। His highness के गायब हो जाने के रहस्य को जानने के लिए हर चीज की तलाशी लेना बहुत जरूरी है। आप औरों की तलाशी लीजिए, मेरी तलाशी लेने का आपको कोई अधिकार नहीं है। तलाशी ली जाना बहुत जरूरी है साहब, कपूर तनिक कड़े स्वर में बोला। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपकी निजी वस्तुओं को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। नहीं, लेकिन शायद आप लोगों को ये मालूम नहीं है कि मेरे भाई अहमद की मौत के बाद शेखर का सुल्तान मैं हूं। अब भारत के एक मित्र राष्ट्र का सुल्तान होने के नाते मैं आप लोगों से अच्छे व्यवहार की अपेक्षा करता हूं। आपको कैसे मालूम है कि आपके भाई सुल्तान अहमद की मौत हो गई है? कपूर के बोलने से पहले ही सुनील ने तीव्र स्वर से प्रश्न किया। अबू दाऊद एकदम हड़बड़ा गया। मेरा ख्याल है कि अहमद की हत्या हो चुकी है, वो हड़बड़ाई स्वर में बोला। वर्तमान स्थिति में यही बात संभव मालूम होती है। किसी ने सुल्तान अहमद की हत्या करके खिड़की के रास्ते चलती गाड़ी में से बाहर फेंक दिया है। किसने? डोरिस, अबू दाऊद अपने स्वर को संतुलित करता हुआ बोला। वही मेरे भाई को उंगलियों पर नचाती रही है। उस विलायती औरत की नीयत पर मुझे शुरू से ही शक था। वही सुल्तान की हत्या करके सुल्तान के हीरो से भरे सूटकेस को लेकर भाग निकली है और आप लोग हैं कि सांप के निकल जाने के बाद लकीर पीट रहे हैं। आपको चाहिए कि आप डोरिस को गिरफ्तार करें, ना कि छोटी छोटी बातों के लिए मुझे परेशान करते रहें। आपने अपने भाई की हत्या नहीं की क्या? सुनील ने सरल स्वर में पूछा। मैं भला अपने भाई की हत्या क्यों करता? शिकार की हुकूमत हत्याने के लिए। आप लोग मुझ पर ऐसे उल्टे सीधे इल्जाम लगाकर मेरा अपमान कर रहे हैं, अबू दाऊद चिल्लाया। मैं मांग करता हूं कि आप मुझे फौरन अपने प्रधानमंत्री से मिलाएं। अब मैं शेखर का सुल्तान हूं। जब तक ये बात सिद्ध नहीं हो जाती कि सुल्तान की हत्या हो गई है, तब तक आप शेखर के सुल्तान नहीं हैं, सुनील बोला। अबू दाऊद का चेहरा क्रोध से लाल हो उठा। मैं फ्रांसीसी दूतावास में फोन करता हूं, वो चिल्लाया और फिर पांव पटकता हुआ कैबिन से बाहर निकल गया। कहीं ये सचमुच ही कोई बखेड़ा ना खड़ा कर दे, कपूर चिंतित स्वर में बोला।
पहले ही काफी बखेड़ा हो गया है और फालतू बखेड़ा क्या हो सकता है, सुनील बोला। और फिर मेरी नजर में तो Abu Dawood murder suspect number 1 है। कपूर ने चिंतापूर्ण ढंग से सिर हिला दिया। सारे कोच की तलाशी ली गई। अब दाऊद के सामान में से एक 37 कैलिबर की अमेरिकन रिवॉल्वर मिली, लेकिन उसमें से कोई फायर नहीं किया गया था। इसके अतिरिक्त कहीं कोई सूत्र नहीं मिला। मुखर्जी और सुनील कोच से बाहर आ गए। क्या राय है तुम्हारी? मुखर्जी ने अपना पाइप सुलगाते हुए पूछा। मुझे तो एक ही बात संभव मालूम होती है सर, सुनील ने गंभीरता से उत्तर दिया। किसी ने सुल्तान अहमद बिन सईद की हत्या करके उसे ट्रेन से बाहर फेंक दिया है। लेकिन मिस्टर, फिर अभी तक सुल्तान की लाश क्यों नहीं मिली? मुखर्जी बोले, राजनगर राजधानी के रास्ते से तो अभी कम से कम आधी दर्जन गाड़ियां गुजर चुकी हैं, किसी की तो लाश पर नजर पड़ी होती। सर, आप राजनगर से राजधानी तक की रेलवे लाइन की बड़ी बारीकी से छानबीन करवाइए। रेलवे लाइन के आसपास और भी कई महत्वपूर्ण सूत्र मिलने की संभावना है। रेलवे लाइन की छानबीन हो रही है और डोरिस, उसकी भी तलाश जारी है। लेकिन मिस्टर, ये कतई ज़रूरी नहीं है कि हीरो वाला सूटकेस डोरिस ले गई हो। डोरिस के पास 2 के स्थान पर 3 सूटकेस देखे जाना ये सिद्ध करता है कि उसके पास हीरो का सूटकेस भी था। संभव है डोरिस के पास शुरू से ही 3 सूटकेस हों और तुम्हारे वाजपेयी को गलतफहमी हुई हो। तो फिर हीरो वाला सूटकेस कहाँ गया? डोरिस का हीरे ले जाना युक्ति संगत नहीं लगता। वो तो सुल्तान की बेगम बनने वाली थी, उसे चुराने की क्या जरूरत थी? लेकिन तुम्हारे अपने कथनानुसार अबू दाऊद ये सुनकर बहुत भड़का था कि सुल्तान शेखर के शाही हीरे अपने साथ ले आया है। अबू दाऊद को लाखों रुपयों के हीरो का लालच ज्यादा युक्ति संगत मालूम होता है। संभव है उसने पहले से ही किसी से तय किया हो कि जब गाड़ी एक विशेष स्थान पर पहुंचेगी उस समय वो हीरो का सूटकेस खिड़की से बाहर फेंक देगा, ताकि उसका साथी बड़ी सहूलियत से सूटकेस वहां से ले जाए और बाद में किसी पूर्व निर्धारित स्थान पर अबू दाऊद को सौंप दे।
संभव है, सुनील ने स्वीकार किया। देखो, एकाएक मुखर्जी पटाक्षेप सा करते हुए बोले, मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल पहचान पत्र बना दिया है। उसकी मौजूदगी में तुम्हें कोई भी किसी प्रकार की निजी छानबीन करने से रोकेगा नहीं। और मुखर्जी ने सुनील को एक कागज थमा दिया। Okay sir. Mukherjee के पीठ फेरते ही सुनील ने अपनी जेब से एक लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला और एक सिगरेट सुलगा लिया। वो सिगरेट के लंबे लंबे कश लेने लगा। एक सिगरेट की समाप्ति के बाद उसने दूसरा सिगरेट सुलगाया और रिटायरिंग कक्ष की ओर चल दिया। शिहाब अल-जूरी रिटायरिंग कक्ष में दाऊद सा बैठा हुआ तस्बीह फेर रहा था। सुल्तान के गायब हो जाने से सबसे अधिक दुखी वो मालूम होता था। सुनील को देखकर वो बड़े अवसादपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। अबू दाऊद कहाँ है? सुनील ने पूछा। मालूम नहीं, फ्रेंच एम्बेसडर को फोन करने गया होगा। मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। पूछो। आपको तो मालूम ही था कि मैं सुल्तान के साथ राजधानी तक सफर करने वाला था। हाँ। फिर जब मैं स्टेशन नहीं पहुंचा तो आप लोगों ने सोचा नहीं कि मैं कहाँ गायब हो गया? ऐसा सोचने की कोई वजह ही नहीं थी। एक आदमी सुल्तान के पास एक समाचार लेकर आया था कि एक बहुत ही जरूरी काम पर जाने से तुम सुल्तान के साथ ट्रेन में सफर नहीं कर सकोगे और ये कि तुम सुल्तान को राजधानी स्टेशन पर मिलोगे, जबकि वास्तव में मैं सम्राट होटल के ही एक कमरे में कैद था। शिहाब अल-जूरी चुपचाप तस्बीह फेरता रहा। सम्राट होटल में जो आदमी मुझे टेलीफोन के बहाने बुलाकर ले गया था वो एक अरब था और सम्राट के और नौकरों जैसा ही अरब परिधान पहने हुए था। मैंने आपकी पार्टी के सारे नौकरों की सूरत देखी है, लेकिन वो उनमें से नहीं था। राजनगर में भी बहुत अरब रहते हैं, शिहाब अल-जूरी ने सुझाव दिया। क्या सुल्तान की पार्टी में से कोई आदमी राजनगर के अरबों से संपर्क रखता था? सम्राट होटल में अबू दाऊद के कमरे में मैंने कुछ स्थानीय अरब लोगों को आते देखा था और अबू दाऊद खुद भी कई घंटे अपने होटल से गायब रहा था। क्या नौकरों में से कोई होटल छोड़कर शहर गया था? मैं केवल अपने नौकर चिराग अली के बारे में कह सकता हूँ, वो होटल छोड़कर कहीं नहीं गया।
सुल्तान अहमद के बाद शेखर का सुल्तान कौन बनेगा? सुनील ने पूछा। अबू दाऊद, शिहाब अल-जूरी अनिच्छापूर्ण स्वर से बोला। सुनील ने शिहाब से विदा ली और बाहर आ गया। सीढ़ियों में उसे अबू दाऊद मिल गया। शिहाब अल-जूरी तुम्हारे बारे में बड़ी भयानक बातें कहता है, सुनील बोला। क्या कहता है वो? अबू दाऊद नाराज स्वर में बोला। कहता है सुल्तान की हत्या तुमने की है। वो पाखंडी बूढ़ा कुछ भी कह सकता है। वो मुझसे नफरत करता है क्योंकि वो जानता है कि अगर मैं सुल्तान बन गया तो सबसे पहले मैं उसी की ऐसी तैसी करूंगा। तुम्हें अपने भाई की मौत का अफसोस नहीं है क्या? मुझे क्यों अफसोस होने लगा? मैं तो कहता हूं अच्छा हुआ वो मर गया। मुझे तो अब अफसोस होगा अगर वो जिंदा निकल आया। रास्ता छोड़ो, बहुत सवाल पूछ लिए तुमने। सुनील एक और हट गया। अबू दाऊद दन दनाता हुआ सीढ़ियों पर चढ़ गया। सुनील नीचे प्लेटफॉर्म पर आ गया। नीचे उसे सुपरिटेंडेंट कपूर मिल गया। कोई नई बात? सुनील ने पूछा। सुल्तान के कैबिन में बिछे गलीचे का जो शराब से भीगा हुआ टुकड़ा पुलिस लेबोरेटरी में टेस्टिंग के लिए भेजा गया था, उसकी बड़ी सेंसेशनल रिपोर्ट आई है। क्या? गलीचे पर बिखरी शराब में इतनी बड़ी मात्रा में एक घातक जहर पाया गया है जो 50 आदमियों को मार देने के लिए काफी हो। इस नई खोज में इस तथ्य की और पुष्टि हो जाती है कि सुल्तान की हत्या हुई है। मुझे तो इस विषय में कभी भी संदेह नहीं था कि सुल्तान की हत्या हुई है। सुल्तान की हत्या की स्कीम तो राजनगर में ही बन चुकी थी। तुम्हें कैसे मालूम? सीधी बात है, मैं सुल्तान के साथ उसके कैबिन में सफर करने वाला था। मेरी सुल्तान के कैबिन में मौजूदगी सुल्तान की हत्या की स्कीम को फेल कर सकती थी, इसलिए मुझे पहले ही सम्राट होटल में कैद करके रास्ते से हटा दिया गया। कपूर चुप रहा। रेलवे लाइन के रास्ते की छानबीन हो रही है क्या? हाँ, लेकिन अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं आई है। जब रिपोर्ट आए तो मुझे भी बताना। अच्छा। सुनील वहां से हट गया। अगले दिन तक कई नई बातें प्रकाश में आई। राजनगर से राजधानी तक के रेलवे लाइन के सारे रास्ते की तलाश के बावजूद भी सुल्तान की लाश नहीं मिली। राजनगर से 50 मील दूर एक स्थान पर रेलवे लाइन की बगल में ग्लेनॉडरी विस्की की टूटी हुई बोतल के टुकड़े मिले। बोतल के टूटे हुए निचले भाग में अभी भी विस्की की कुछ बूंदें मौजूद थीं। उस विस्की को पुलिस लेबोरेटरी में ले जाकर परीक्षण किया गया। उसमें जहर नहीं था।
उसी स्थान से 100 मील और आगे कीचड़ के ढेर में फंसी हुई एक अन्य ग्लेनॉडरी विस्की की बोतल मिली। बोतल कीचड़ में गिरने के कारण टूटी नहीं थी। बोतल पर ढक्कन नहीं था और वो कीचड़ में इस ढंग से गिरी थी कि उसका मुंह ऊपर की ओर रहा था। इसी कारण थोड़ी सी विस्की जो बोतल के भीतर मौजूद थी बिखरी नहीं थी। उस विस्की का भी परीक्षण किया गया। उसमें भारी मात्रा में जहर मौजूद था। उन दो बोतलों की बरामदी से ये प्रकट हो गया था कि सुल्तान को जहर कैसे दिया गया था। पहले हत्यारे ने सुल्तान की विस्की की एक बोतल चुरा ली थी और उसमें जहर मिला दिया था। किसी प्रकार उसे ये मालूम था कि सुल्तान ने अपनी विस्की की बोतल आइस बॉक्स में छुपाई हुई थी। मौका लगने पर उसने सुल्तान की बोतल आइस बॉक्स में से निकालकर रेलगाड़ी से बाहर फेंक दी और उसके स्थान पर शराब की वो बोतल रख दी जिसमें जहर मिला हुआ था। सुनील ने सम्राट होटल में विस्की पीते देखा था। वो विस्की को नीट पीने का आदी था। रात को सुल्तान ने अपने कैबिन में आकर आइस बॉक्स में से विस्की की बोतल निकाली होगी और सीधे बोतल में से ही पीने लगा होगा। जहर के कारण उसकी तत्काल मृत्यु हो गई और वो फर्श पर आ गिरा होगा। बोतल भी उसके हाथ में से छूटकर फर्श पर बिछे कालीन पर आ गिरी होगी और विस्की की मात्रा कालीन पर बिखर गई होगी। लेकिन लाश, सुल्तान की लाश कहाँ गई? लाश का कैबिन में और रेलगाड़ी के सारे रास्ते में कहीं ना मिलना इस बात की ओर संकेत करता था कि हत्यारे ने इस बात से पहले से ही इंतजाम किया हुआ था कि लाश को गाड़ी से बाहर फेंके जाने के बाद उठवा लिया जाए। ऐसा इंतजाम कौन कर सकता था? सुनील को एक ही नाम सूझा, अबू दाऊद। सुल्तान की पार्टी के सारे आदमी राजनगर के लिए नए थे, लेकिन राजनगर में कई अरब बसते थे और शिहाब अल जूरी के कथनानुसार अबू दाऊद ही अकेला आदमी था जो सम्राट होटल से कई घंटे गायब रहा था। वो सुनील को सम्राट होटल में कैद करवाने के लिए राजनगर से कई किराए के पिट्ठू हासिल कर सकता था। सुनील का अबू दाऊद पर संदेह और भी पक्का हो गया। फिर सुनील स्टेशन पर एक आदमी आया, बड़ा सेंसेशनल समाचार लेकर। उसका नाम लखन पाल था। स्थानीय जौहरी बाजार में उसकी जौहरी की दुकान थी। उसने हीरे की एक बेशकीमती अंगूठी पुलिस सुप्रिंटेंडेंट कपूर की मेज पर रख दी।
कल शाम को लखनपाल ने बताया, एक अंग्रेज महिला ये अंगूठी मुझे बेचकर गई थी। अंगूठी में एक दुर्गम हीरा लगा हुआ है। वो ऊंचे दर्जे की अच्छी खासी संपन्न महिला मालूम होती थी, इसलिए मैंने अंगूठी खरीद ली थी, वरना मैं इसे चोरी का माल ही समझता। आज सुबह के अखबार में मैंने शिकर के सुल्तान के हीरो की चोरी के बारे में पढ़ा और साथ ही ये भी पढ़ा कि अंग्रेज महिला जिसने राजनगर के सुल्तान के साथ ही सफर आरंभ किया था, राजधानी पहुंचने से पहले ही गायब हो गई थी। तो मेरा माथा ठनका। मुझे संदेह है कि वो अंग्रेज महिला डोरिस नाम की वही औरत थी जो रामगंज के स्टेशन पर उतर गई थी। जौहरी को उस महिला का हुलिया बयान करने के लिए कहा गया। जौहरी ने उसका हुलिया बयान किया। उसके पास अंगूठी बेचने के लिए आने वाली औरत निसंदेह डोरिस थी। अंगूठी की शिनाख्त के लिए शिहाब अल जूरी से संपर्क स्थापित किया गया। शिहाब ने अंगूठी फौरन पहचान ली। उस अंगूठी को वो सुल्तान अहमद की उंगली में कई बार देख चुका था। डोरिस ने तुम्हें ये नहीं बताया कि वो अंगूठी क्यों बेचना चाहती है? सुनील ने जौहरी से पूछा। वो कहती थी कि उसका पर्स चोरी हो गया है और उसके पास जितना नकद धन था वो सब उस पर्स में था। अपना कुछ पता वगैरह बताया उसने? जी हाँ, कमरा नंबर 320 रॉयल होटल। मैंने रॉयल होटल फोन करके ये बात कंफर्म भी कर ली थी कि वहाँ 320 नंबर कमरे में वाकई कोई डोरिस नाम की महिला रहती है। सुप्रिंटेंडेंट कपूर और सुनील रॉयल होटल पहुंचे। डोरिस वहां नहीं थी। वो पिछली शाम को ही वहां से कूच कर गई थी। लगता था कि अंगूठी बेचकर वापस आने के फौरन बाद ही उसने होटल का वो कमरा छोड़ दिया था। रॉयल होटल के टैक्सी स्टैंड से पूछताछ की गई। थोड़ी सी ही छानबीन के बाद वो टैक्सी ड्राइवर मिल गया जो डोरिस को रॉयल होटल से लेकर गया था। वो टैक्सी ड्राइवर डोरिस को राजनगर रोड पर लिबर्टी सिनेमा की बगल में सड़क पर ही छोड़कर आया था। उसके बाद डोरिस कहाँ गई ये मालूम नहीं हो सका, लेकिन उस टैक्सी ड्राइवर के बयान से उस बात की पुष्टि हो गई कि उस समय भी डोरिस के पास सफेद रंग के चमड़े के 3 सूटकेस थे। मेरा दावा है कि वो शहर में ही कहीं होगी, कपूर बोला। हवाई अड्डे पर सारे बस स्टॉपों पर मेरे आदमी तैनात हैं। मेरे आदमियों की जानकारी में आए बिना वो राजधानी से बाहर कदम नहीं रख सकती। Are you sure? Sunil ने तनिक संदिग्ध स्वर से पूछा। यस श्योर, कपूर आत्मविश्वासपूर्ण स्वर में बोला।
फिर तो वो राजधानी में ही कहीं होगी। जाहिर है। फिर तो बड़े भाई शहर के एक एक होटल में तलाश शुरू करवा दो, वो कहीं तो होगी ही। तलाश जारी है। दोपहर तक डोरिस का पता मिल गया। वो YWCA के एक हॉस्टल में ठहरी हुई थी। कपूर और सुनील हॉस्टल में डोरिस के कमरे में पहुंच गए। कपूर सादी वर्दी में था। डोरिस ने सुनील को फौरन पहचान लिया। उसे देखकर डोरिस के चेहरे का रंग उड़ गया। ये मिस्टर कपूर हैं, सुनील बोला। ये यहाँ की पुलिस से संबंधित है। डोरिस और भी घबरा गई। आपको मालूम है ना, सुल्तान अहमद लापता हो गए हैं और आप धारणा ये है कि उनकी हत्या हो गई है, सुनील ने मीठे स्वर से पूछा। डोरिस ने स्वीकृति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। और आपको ये भी मालूम होगा कि पुलिस आपकी तलाश कर रही है। डोरिस चुप रही। फिर भी आप पुलिस से छुपती फिर रही हैं? डोरिस ने कोई उत्तर नहीं दिया। आप राजधानी से एक स्टेशन पहले ही क्यों उतर गई थी? कपूर ने पूछा। क्योंकि मुझे सुल्तान ने ऐसा करने के लिए कहा था, डोरिस धीमे स्वर से बोली। क्यों? डोरिस चुप रही। देखिए, कपूर तनिक कठोर स्वर में बोला, सुल्तान के लापता हो जाने के मामले में आप भी संदेह से परे नहीं हैं। आपका हित इसी में है कि आप स्वयं को पुलिस के संदेह से परे रखें। इसलिए बेहतर यही है कि आप हमसे कुछ छुपाने का प्रयत्न ना करें। मैं कुछ छुपाने का प्रयत्न नहीं करूंगी, डोरिस बोली। फिर बताइए, सुल्तान ने आपको राजधानी से एक स्टेशन पहले ही उतर जाने के लिए क्यों कहा था? आप जानते ही होंगे, डोरिस बोली, कि सुल्तान अपना धर्म परिवर्तन करके मुझसे शादी करने वाले थे। अरब जनता सुल्तान के इस इरादे के बहुत खिलाफ थी, लेकिन सुल्तान इस विषय में विशेष चिंतित नहीं था, क्योंकि वो जानता था कि अंग्रेज हर प्रकार की स्थिति को संभाल लेंगे। राजनगर में कुछ अरब नगरी को बंदरगाह पर काले झंडे लेकर सुल्तान का स्वागत करते देखा था और सुल्तान के धर्म परिवर्तन के इरादे के लिए शेम शेम के नारे लगाए थे। सुल्तान थोड़े चिंतित हो गए थे, पर आए मुल्क में गलत प्रकार की पब्लिसिटी का शिकार नहीं बनना चाहते थे। ट्रेन में मैं उनके साथ सफर कर रही थी और राजधानी में भी मैं उनके साथ ही रहने वाली थी। रात को ट्रेन में सुल्तान मेरे कैबिन में आए और उन्होंने मुझसे कहा कि राजधानी में मैं उनसे अलग ही रहूं तो अच्छा है। इसलिए उन्होंने मुझसे कहा कि मैं राजधानी से एक स्टेशन पहले उतर जाऊं और वहां से टैक्सी लेकर किसी अच्छे होटल में चली जाऊं। और आप रॉयल होटल में आ गई।
हाँ। इनमें सुल्तान ने आपको अपना हीरो वाला सूटकेस भी साथ ले जाने को दिया था क्या? हीरो वाला सूटकेस? डोरिस हैरानी से बोली, नहीं तो सुल्तान भला मुझे हीरो वाला सूटकेस क्यों देते? आपका सामान कहाँ है? डोरिस ने कमरे के एक क्लोजेट में से 3 सफेद रंग के सूटकेस निकालकर उनके सामने रख दिए। अगर ऐतराज ना हो तो हम इन्हें खोलकर देख लें क्या? कपूर ने पूछा। शौक से देखिए। सूटकेस खोलकर देखे गए। उनमें डोरिस के पहनने के कपड़े और मेकअप के सामान के अतिरिक्त कुछ नहीं था। सुनील ने छोटे सूटकेस को बड़े गौर से देखा। वो सूटकेस बिल्कुल वैसा था जैसे में सुल्तान ने हीरे जवाहरात रखे हुए थे। सुल्तान के हीरे जवाहरात वाला सूटकेस भी बिल्कुल ऐसा ही था ना? सुनील छोटे सूटकेस को थपथपाता हुआ बोला। जरूर होगा, डोरिस ने सहज स्वर से उत्तर दिया। दरअसल ये तीनों सूटकेस भी सुल्तान ने ही मुझे दिए हैं। सुल्तान के सारे सूटकेस एक ही कंपनी के बनाए हुए, एक ही चमड़े के और एक ही डिजाइन के हैं। आई सी, सुनील बोला। मिस डोरिस, कपूर बोला, कुछ गवाहियों से हमें मालूम हुआ है कि राजनगर से चलते समय आपके पास इस प्रकार के केवल 2 सूटकेस थे, जबकि आपकी गवाहियों को गलतफहमी हुई है। डोरिस कपूर की बात काटकर बोली, मेरे पास आरंभ से ही 3 सूटकेस थे। संभव है। अच्छा, अब इसे देखिए। और कपूर ने वो हीरे की अंगूठी निकालकर डोरिस के सामने रख दी जो उसने लखनपाल जौहरी को बेची थी। इस अंगूठी को पहचानती हैं आप? कपूर ने सरल स्वर से पूछा। डोरिस के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। ये अंगूठी, वो हकलाई। आपने ये अंगूठी जौहरी बाजार में लखनपाल नाम के जौहरी को बेची थी ना? कपूर ने ये बात इतने विश्वासपूर्ण ढंग से कही थी कि डोरिस का सिर तो इनकारपूर्ण ढंग से हिलाने का उपक्रम कर रहा था, लेकिन उसके मुंह से हाँ निकल गई। सुल्तान के वजीर शिहाब अल जूरी का कथन है कि ये अंगूठी शाही हीरे जवाहरातों का ही एक हिस्सा है। हो सकता है, डोरिस लड़खड़ाते स्वर में बोली। आपके पास ये अंगूठी कहाँ से आई? मुझे सुल्तान ने भेंट में दी थी। केवल ये अंगूठी? हाँ। कब? राजनगर में होटल से चलने से पहले।
आपने इसे बेच क्यों दिया? डोरिस चुप रही। कपूर की प्रश्न सूचक दृष्टि उसके चेहरे पर टिकी रही। सुल्तान के निर्देशानुसार मैं रॉयल होटल में आ तो गई थी, अंत में डोरिस बोली, लेकिन मेरे पास रुपए नहीं थे। सुल्तान ने मुझे कहा था कि वो दोपहर तक मुझे पर्याप्त धन भिजवा देगा। शाम के अखबार में मैंने सुल्तान के लापता होने का समाचार पढ़ा। मुझे पूरा विश्वास हो गया कि अबू दाऊद ने सुल्तान की हत्या कर दी है। मैं अपने बारे में बेहद चिंतित हो उठी। सुल्तान से रुपया हासिल होने की आशा समाप्त हो गई थी और रॉयल होटल जैसे महंगे होटल का बिल चुकाना मेरी क्षमता से बाहर की बात था। रुपया हासिल करने का मुझे एक ही तरीका सूझा कि मैं सुल्तान की दी हुई हीरे की अंगूठी बेच दूं। बात युक्ति संगत थी। कपूर को लगा कि वो सच बोल रही है, लेकिन सुनील अभी भी संदिग्ध था। उसके विचार से हर औरत पैदाइशी एक्ट्रेस होती है। अभिनय द्वारा झूठ को भी विश्वसनीय बना देना कोई भारी मेहनत का काम नहीं होता। आप रॉयल होटल छोड़कर यहाँ क्यों आ गई? सुनील ने पूछा। वो बहुत महंगा होटल है, मैं उसका खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकती। रॉयल होटल छोड़ने का यही एक कारण था क्या? हाँ, और क्या हो सकता है? शायद आप पुलिस की जानकारी से बचना चाहती थी, इसलिए आपने रॉयल होटल से भी टैक्सी को लिबर्टी सिनेमा के पास छोड़ दिया था। डोरिस फिर घबरा गई। हाँ, वो अपराधपूर्ण स्वर से बोली, मैं पुलिस की जानकारी से अलग ही रहना चाहती थी। क्यों? क्योंकि मैं गलत प्रकार की पब्लिसिटी से बचना चाहती थी। मुझे भय था कि कहीं लोग ये ना सुझाने लगे कि मैंने सुल्तान की हत्या की थी। आपने सुल्तान की हत्या की थी क्या? सवाल ही पैदा नहीं होता। आखिरी बार आपने सुल्तान को कब देखा था? लगभग आधी रात को, जब वो मेरे कमरे में आए थे। आपका कैबिन सुल्तान के कैबिन के एकदम बगल में था। रात को आपने सुल्तान के कैबिन में किसी प्रकार की खटपट की आवाज नहीं सुनी थी क्या? नहीं, मैं बड़ी गहरी नींद सोती हूँ। रामगंज के स्टेशन पर उतरने से पहले आप सुल्तान से विदा लेने के लिए नहीं गई थी? नहीं। क्यों? मैं सुल्तान को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी। अब आप क्या करेंगी? वापस लंदन चली जाऊंगी। कैसे जाएंगी आप? हवाई जहाज से। और कैसे? आपके पास किराए के लिए रुपया है क्या?
अंगूठी बेच देने के बाद है। उसी क्षण टेलीफोन की घंटी बज उठी। एक्सक्यूज मी, डोरिस बोली और उठकर कमरे के कोने की मेज पर पड़े टेलीफोन के समीप पहुंच गई। उसने रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया और धीमे स्वर से बातें करने लगी। सुनील और कपूर की ओर उसकी पीठ थी। सामने मेज पर डोरिस का पर्स पड़ा था। सुनील ने एक सतर्क दृष्टि डोरिस की ओर डाली। वो अपने पर्स से एकदम बेखबर थी। सुनील ने धीरे से पर्स को खोला और उसके भीतर झांका। पर्स मेकअप के सामान और नोटों से भरा पड़ा था। नोटों की बगल में दो छपे हुए कागज पड़े थे। सुनील ने जल्दी से उसे बाहर निकाल कर देखा। एक सुभाष रोड के एक लेदर स्टोर की रसीद थी। रसीद पर एक चमड़े के सूटकेस की सेल दर्ज थी। दूसरी राजधानी के एक सब स्टेशन शंकर नगर के क्लॉक रूम की रसीद थी। रसीद पर डोरिस का नाम लिखा था और उससे प्रकट होता था कि उसने आज सुबह ही क्लॉक रूम में एक सूटकेस जमा करवाया है। सुनील ने चुपचाप दोनों रसीदें पर्स में डाल दी और पर्स को बंद करके यथास्थान रख दिया। उसी क्षण डोरिस टेलीफोन के रिसीवर को क्रेडिट पर रखकर वापस लौट आई। राजधानी में आपके मित्र भी हैं क्या? सुनील ने पूछा। नहीं, अगर आपका इशारा इस टेलीफोन कॉल की ओर है तो ये ट्रेवल एजेंसी से आई थी। ये लोग मेरे पासपोर्ट के बारे में पूछ रहे थे। आई सी, सुनील बोला और उठ खड़ा हुआ। कपूर भी उठ खड़ा हुआ। आप अभी कुछ दिन तो यहाँ रहेंगी ना? कपूर ने पूछा। जी हाँ, एयर बुकिंग मिलने तक तो यहाँ रुकना ही पड़ेगा। जाने से पहले हमें जरूर सूचित कीजिएगा। अच्छा। दोनों डोरिस से विदा लेकर बाहर आ गए। वे हॉस्टल से बाहर निकल आए। कपूर साहब, बड़ी मक्कार औरत है ये, सुनील बोला। मुझे तो सच बोलती हुई मालूम हो रही थी, कपूर बोला। बोलती होगी सच, एक बात की मैं गारंटी करता हूं। क्या? सुल्तान के हीरे जवाहरात या तो डोरिस ने चुराए हैं और या सुल्तान ने हीरे उसे अपनी मर्जी से दिए हैं। बहरहाल रामगंज के स्टेशन पर गाड़ी से उतरते समय हीरो वाला सूटकेस डोरिस के पास था। तो फिर वो सूटकेस कहाँ गया? कपूर ने पूछा।
कहीं भी नहीं गया। वो सूटकेस अभी भी डोरिस के पास है, केवल उसमें हीरे और जवाहरात नहीं है। डोरिस ने किया ये है कि उसने एक नया सूटकेस खरीद कर हीरे उसमें भर दिए हैं और उस सूटकेस को वो शंकर नगर रेलवे स्टेशन के क्लॉक रूम में रख आई है। तुम्हें कैसे मालूम है? डोरिस के पर्स में मैंने दो रसीदें देखी थी। एक रसीद सुभाष रोड के लेदर स्टोर की थी, जिसमें एक चमड़े के सूटकेस की सेल दर्ज थी। दूसरी रसीद शंकर नगर रेलवे स्टेशन के क्लॉक रूम की थी, जिसमें जाहिर होता था कि डोरिस ने आज सुबह यहाँ एक सूटकेस जमा करवाया है। इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए आप ही सोचिए, उस सूटकेस में क्या हो सकता है। कपूर एक क्षण कुछ सोचता रहा और फिर एकदम उत्तेजित स्वर से बोला, चलो चेक करते हैं। कपूर ने शंकर नगर रेलवे स्टेशन के क्लॉक रूम में से डोरिस द्वारा जमा करवाया हुआ सूटकेस निकलवाया और उसे खोलकर देखा। सूटकेस में वाकई शेखर के शाही खजाने के हीरे जवाहरात मौजूद थे। इस बार कपूर ने डोरिस के पास YWCA hostel जाने की तकलीफ नहीं की। उसने पुलिस के आदमियों को सादी वर्दी में वहां भेज दिया। आधे घंटे बाद ही डोरिस पुलिस हेडक्वार्टर में कपूर के कमरे में बैठी थी। इस बार कपूर उससे पहली बार की तरह नम्रता से पेश नहीं आया। उससे क्लॉक रूम में से बरामद हुए सूटकेस के बारे में प्रश्न पूछे गए। डोरिस को ये बात स्वीकार करनी पड़ी कि उसने हीरो से भरा हुआ सूटकेस क्लॉक रूम में जमा करवाया था, लेकिन कपूर की भरपूर क्रॉस क्वेश्चनिंग उसे इस बात से टस से मस नहीं कर सकी कि सुल्तान ने डोरिस को हीरो वाला सूटकेस अपनी मर्जी से दिया था। उसने वे हीरे चुराए नहीं थे। क्यों? क्यों का जवाब मेरे पास नहीं है। सुल्तान ने कहा था कि हीरो का सूटकेस मैं अपने साथ ले जाऊं और मैं ले आई। सुल्तान ने लाखों रुपए के हीरे आपको सौंप दिए, इसकी कोई वजह तो होगी। एक वजह संभव हो सकती है, डोरिस बोली। क्या? सुल्तान मुझसे शादी करने वाले थे। शादी के बाद मैं शेखर की सुल्तान बन जाती। सुल्तान ने एक बार मुझे बताया था कि वे तमाम हीरे और जेवरात सुल्तान की बेगम को शादी के बाद भेंट स्वरूप मिलते हैं। संभव है सुल्तान ने मुझे वो जेवरात ये सोचकर दे दिए हों कि विवाह के बाद भी तो आखिर वो मेरी संपत्ति बनने वाले थे। आप इस बात को सिद्ध कर सकती हैं कि सुल्तान ने अपनी मर्जी से आपको जेवरों का सूटकेस दिया था?
कैसे सिद्ध कर सकती हूं मैं? मेरे कथन की पुष्टि तो स्वयं सुल्तान ही कर सकते हैं, और सुल्तान की हत्या हो गई है। अभी लाश मिली नहीं है, सुनील बोला। लेकिन हालात यही जाहिर करते हैं कि सुल्तान की हत्या हो चुकी है। आपके ख्याल से सुल्तान का हत्यारा कौन हो सकता है? आप मेरा ख्याल पूछते हैं, डोरिस बोली। मेरा दावा है कि सुल्तान का हत्यारा अबू दाऊद है। आप भी तो हत्यारी हो सकती हैं ना? मैं? जी हाँ, रेलगाड़ी में आप सुल्तान के बगल के कैबिन में थी। दोनों कैबिनों के बीच दरवाजा भी था। आप ज्यादा सहूलियत से सुल्तान की विस्की की बोतल को जहर भरी विस्की की बोतल से बदल सकती थी। बाद में आप लाश को उठाकर चुपचाप खिड़की से बाहर भी फेंक सकती थी। आप सुल्तान के राजनगर में कदम रखने से पहले भी राजनगर में मौजूद थी। आप बड़ी आसानी से रेलवे लाइन से सुल्तान की लाश उठवाने का इंतजाम कर सकती थी। लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है, डोरिस भयभीत स्वर से बोली। हालात तो ये जाहिर करते हैं कि सब कुछ आपका ही किया धरा है। लेकिन आप सोचिए, मुझे सुल्तान की हत्या करने की क्या जरूरत थी? मुझे सुल्तान की हत्या से क्या लाभ पहुंचने वाला था? ये मत भूलिए कि सुल्तान के चोरी गए हीरे हमें आपके पास से बरामद हुए हैं। हीरे लाखों रुपए की कीमत के हैं। इतना माल हथियाने के लिए हत्या। हीरो के लिए मुझे सुल्तान की हत्या करने की क्या जरूरत थी? डोरिस कपूर की बात काट कर बोली। सुल्तान से शादी होने के बाद मुझे दौलत की क्या कमी रह जाती? शादी के बाद वे हीरे भी तो आखिर मुझे ही मिलने वाले थे। शायद आप सुल्तान से शादी करना ही नहीं चाहती थी। शायद आपकी दिलचस्पी सुल्तान से ज्यादा सुल्तान की दौलत में थी। सुल्तान एक ठिगना सा, भद्दा सा, बदसूरत आदमी था और शेखर का बादशाह भी वो नाम को ही था। अबू दाऊद द्वारा भड़काए जाने पर शेखर की जनता कभी भी सुल्तान अहमद के खिलाफ हो सकती थी और उसे गद्दी से उतार सकती थी। आपकी सुल्तान से बिना शादी किए सुल्तान की दौलत हथियाने का मौका दिखाई दिया और आपने उस मौके का भरपूर फायदा उठा लिया। आप सुल्तान की हत्या करके उसके लाखों रुपयों के हीरों से भरा सूटकेस ले उड़ी।
आप लोग इसे कभी सिद्ध नहीं कर सकते, डोरिस भड़क कर बोली। देखते हैं, सुनील सहज स्वर से बोला। लेकिन बात सच थी। हत्या के मामले में पुलिस के पास डोरिस के खिलाफ कोई ठोस सबूत नहीं था। डोरिस को हिरासत में रखा गया। बाद में डोरिस ने ब्रिटिश हाई कमीशन के किसी उच्चाधिकारी से संपर्क की मांग की। उसे आज्ञा दे दी गई। हाई कमीशन से एक अधिकारी पुलिस हेडक्वार्टर आया और पुलिस अधिकारियों को इस बात का आश्वासन देकर डोरिस को अपने साथ हाई कमीशन में ले गया कि पुलिस जब चाहेगी तभी उसे वापस हेडक्वार्टर भेज दिया जाएगा। पुलिस की तहकीकात चलती रही। अगले दिन सुबह मुखर्जी मिलिट्री के एक प्लेन पर दोबारा राजधानी आए। वे सीधे सुनील के पास पहुंचे। राजनगर में स्थायी रूप से बसे हुए अरबों की बड़ी बारीकी से चेक किया गया। कोई नई बात? सुनील ने पूछा। हाँ सुनो, राजनगर के चाइना टाउन के इलाके में एक घटिया सा होटल है जो संदिग्ध चरित्र के अरबों और तुर्कों का अड्डा सा बना हुआ है। होटल का संचालक हाफिज नाम का एक अरब है जो पहले शिहकर का निवासी था। हाफिज के होटल में इकट्ठे होने वाले 3/4 से भी अधिक अरब स्मगलिंग का धंधा करते हैं। पुलिस वहां पर कई बार छापा मार चुकी है, लेकिन पर्याप्त सबूतों के अभाव के कारण ना तो पुलिस हाफिज का होटल ही बंद करवा सकी और ना ही वहां से वो किसी स्मगलर को गिरफ्तार ही कर सकी। लेकिन हाफिज के होटल पर पुलिस की हमेशा निगरानी रहती है। पुलिस के 2-3 आदमी सादी वर्दी में और कभी मेकअप में हर समय वहां मौजूद रहते हैं। मुखर्जी एक क्षण रुके और फिर बोले, सोमवार को, अर्थात जिस दिन सुल्तान अहमद बिन सईद ने राजनगर में कदम रखा था, उस दिन भी पुलिस का एक आदमी हाफिज के होटल की निगरानी कर रहा था। पुलिस का वो आदमी होटल में आने वाले लगभग सभी अरबों को पहचानता है। उसके कथनानुसार सोमवार को दिन के 2:30 बजे के करीब हाफिज के होटल में यूसुफ नाम के एक दादा से लगने वाले अरब का टेलीफोन आया था। पुलिस के उस आदमी को ये बात विशेष रूप से इसलिए याद है क्योंकि अपने टेलीफोन का नाम सुनकर खुद यूसुफ भी हैरान हो रहा था। उसके अपने कथनानुसार आज तक किसी ने उसे हाफिज के होटल में फोन नहीं किया था। उसने काउंटर पर टेलीफोन रिसीव किया था और काफी देर अरबी में बातें करता रहा था। टेलीफोन सुनने के बाद वो वहां से फौरन चला गया था। दुर्भाग्यवश पुलिस के आदमी यूसुफ का पीछा नहीं कर सके।
ओह, सुनील तनिक अफसोस भरे स्वर से बोला। लेकिन 5 बजे के करीब यूसुफ फिर हाफिज के होटल में लौटा। इस बार उसके साथ 2 साथी और थे, दोनों अरब थे। पुलिस के आदमी का कथन है कि यूसुफ के दोनों साथी पहले कभी हाफिज के होटल में नहीं देखे गए थे। यूसुफ और उसके साथी होटल के एक कैबिन में बैठे बड़ी देर तक बातें करते रहे थे और विस्की पीते रहे थे। उन्होंने अपने सामने एक नक्शा फैलाया हुआ था और उसके भिन्न स्थानों पर उंगली रख वे किसी बात पर बहस कर रहे थे। वो नक्शा कहाँ का था? सुनील ने पूछा। पुलिस का आदमी ये देख नहीं पाया। फिर यूसुफ ने अपनी जेब में से 100-100 के नोटों का एक मोटा सा बंडल निकाला और उसके 2 भाग करके नोट अपने साथियों को सौंप दिए। उसके साथी हाफिज के होटल से विदा हो गए थे। यूसुफ कैबिन में से निकलकर बाहर काउंटर पर आ गया था और वहां बैठा शराब पीता रहा था। बाद में यूसुफ शराब के नशे में अपने अगल बगल में बैठे अरबों पर रौब गांठने के लिए कहता सुना गया था कि उसे इतना बड़ा काम दिया गया है कि अब वो एकदम रईस हो जाएगा और फिर स्मगलिंग का खतरनाक धंधा छोड़ देगा और वापस अपने मुल्क शहकर चला जाएगा और वहां पर कई शादियां करके अपना प्राइवेट हरम स्थापित करेगा। उसने ये भी कहा था कि शेकर में वो शहजादा अबू दाऊद की छत्र छाया में रहेगा और ये कि शहजादा अबू दाऊद शीघ्र ही शेकर का सुल्तान बनने वाला था। इसका मतलब तो ये हुआ कि यूसुफ को मालूम था कि सुल्तान अहमद बिन सईद को कुछ होने वाला है। यही जाहिर होता है। तुम आगे सुनो। फरमाइए। शाम को 6 बजे यूसुफ फिर हाफिज के होटल से बाहर निकला। इस बार पुलिस के आदमी ने उसका पीछा किया। हाफिज एक टू सीटर लेकर चाइना टाउन से महात्मा गांधी रोड पर पहुंचा। वहां वो एक ऑटोमोबाइल कंपनी के दफ्तर में पहुंचा। पुलिस का आदमी बाहर टैक्सी में बैठा उसके वापस लौटने की प्रतीक्षा करता रहा। 1 घंटा गुजर गया, लेकिन यूसुफ के दर्शन नहीं हुए। पुलिस के आदमी का माथा ठनका। वो टैक्सी से निकलकर ऑटोमोबाइल कंपनी में पहुंचा। कंपनी में यूसुफ के बारे में पूछताछ करने पर मालूम हुआ कि यूसुफ तो कंपनी के दफ्तर में कदम रखने के 10 मिनट बाद ही वहां से चला गया था।
और फिर भी वो पुलिस के आदमी को जाता दिखाई नहीं दिया क्या? सुनील ने पूछा। उसकी वजह थी, दरअसल यूसुफ ने उस कंपनी से एक कार किराए पर ली थी। कार कंपनी की इमारत के पिछवाड़े वाली गली में खड़ी थी, इसलिए यूसुफ सामने आए बिना पिछले रास्ते से ही पिछली गली में चला गया था और पुलिस का आदमी सामने सड़क पर उसका इंतजार करता रह गया था। फिर क्या, यूसुफ गधे के सिर से सींग की तरह गायब हो गया। उसकी तलाश करवाई गई क्या? यूसुफ को राजनगर में भूसे के ढेर में सुई तलाश करने के अंदाज से तलाश करवाया गया, लेकिन पुलिस को यूसुफ की हवा तक भी नहीं लगी। हमने ऑटोमोबाइल कंपनी से उस कार का नंबर और मेक पूछकर उस कार को भी हर जगह तलाश करवाया जो यूसुफ ने किराए पर ली थी, लेकिन ना कार मिली न यूसुफ। वो ऑटोमोबाइल कंपनी में कार वापस करने तो आया होगा ना? नहीं आया, कर्नल मुखर्जी खेदपूर्ण स्वर से बोले। ऑटोमोबाइल कंपनी की तो भरपूर निगरानी हो रही थी, लेकिन वो कार को वहां पहुंचाने नहीं आया। उसने कंपनी के मैनेजर को फोन कर दिया कि उसकी कार लिंक रोड की पब्लिक पार्किंग में खड़ी है, मैनेजर वहां से कार मंगवा ले। इससे तो ये जाहिर होता है कि उसे मालूम था कि ऑटोमोबाइल कंपनी की निगरानी हो रही है, सुनील बोला। जरूरी नहीं है, संभव है वो केवल सावधानी बरत रहा हो, संभव है उसके पास कार लौटाने का समय ना हो, संभव है कि उसने अपनी सहूलियत की खातिर ही कंपनी को कार मंगवाने के लिए फोन कर दिया हो। बहरहाल पुलिस की भरपूर कोशिशों के बाद भी न यूसुफ हाथ आया और ना ही उसके साथियों का कहीं पता चला। हाफिज के होटल में पूछताछ की गई क्या? सुनील बोला। हाँ, लेकिन नतीजा सिफर निकला। किसी को यूसुफ के बारे में कुछ मालूम नहीं था। दरअसल हाफिज के होटल के सारे अरब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। उन्हें कुछ मालूम भी होगा तो वो बताएंगे थोड़े ही। पुलिस को सहयोग देने की उन्हें क्या जरूरत पड़ी है? हमें कुछ बताने के स्थान पर उल्टे वो यूसुफ को सावधान कर देंगे कि पुलिस उसकी तलाश में है। वो हाफिज के होटल में कदम ना रखे। हाफिज के होटल की निगरानी अब भी हो रही है, लेकिन कुछ हासिल होने की आशा नहीं है। सुनील चुप रहा।
अब तुम वो बात सुनो जिससे जाहिर होता है कि यूसुफ और उसके साथियों के इन संदिग्ध एक्शनों का सुल्तान अहमद के गायब हो जाने से क्या संबंध है। यस सर, बोलिए। ऑटोमोबाइल कंपनी ने जब अपनी कार लिंक रोड की पब्लिक पार्किंग में से मंगवा ली तो पुलिस ने बड़ी बारीकी से उसकी जांच की। जांच से दो बड़ी महत्वपूर्ण बात प्रकाश में आई। वो क्या? ऑटोमोबाइल कंपनी वाले जब कार किराए पर देते हैं तो स्पीडोमीटर की रीडिंग नोट कर लेते हैं। कार को लिंक रोड का कांटेक्ट करते समय स्पीड मीटर की रीडिंग दोबारा ली गई। दोनों रीडिंग के अंतर द्वारा प्रकट हुआ कि यूसुफ द्वारा कार 360 मील चलाई गई थी। दूसरी बात यह है कि कार की डिक्की में गीली रेतीली मिट्टी के कुछ कण पाए गए हैं। तहकीकात से मालूम हुआ कि इस प्रकार की मिट्टी सोना नदी के किनारे के इलाके में पाई जाती है। सोना नदी राजनगर से लगभग 175 मील दूर है और राजनगर से राजधानी जाने वाली गाड़ियां सोना नदी के ऊपर बने पुल पर से जरूर गुजरती हैं। सोना नदी के पुल की साइडों में किसी प्रकार की दीवारें नहीं हैं। अगर पुल के ऊपर गुजरती हुई रेल में से कोई चीज नदी में फेंकी जाए तो वो बिना कहीं अटके सीधे नदी में जाकर गिरेगी। क्या तुम्हें इन तमाम बातों में कोई संबंध दिखाई देता है? बहुत संबंध दिखाई देता है, सुनील उत्तेजित स्वर में बोला। इससे तो ये जाहिर होता है कि अबू दाऊद ने राजनगर में ही सुल्तान अहमद बिन सईद की हत्या की स्कीम बनाई हुई थी। उसी ने सुल्तान की ग्लेनॉडरी विस्की की एक बोतल चुराई थी और उसमें जहर मिला दिया था। ट्रेन में उसे मालूम था कि सुल्तान ने अपनी विस्की की बोतल आइस बॉक्स में रखी हुई थी। अबू दाऊद ने सुल्तान की बोतल उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दी। सुल्तान ने जहरीली शराब पी और उसकी तत्काल मृत्यु हो गई। बोतल उसके हाथ से छूट गई और जहरीली विस्की का कुछ भाग कैबिन के फर्श पर बिछे कालीन पर बिखर गया। फिर अबू दाऊद ने विस्की की वो बोतल भी चलती गाड़ी से बाहर फेंक दी। जब गाड़ी सोना नदी के पुल पर पहुंची तो उसने सुल्तान की लाश को उठाकर नदी में फेंक दिया। सोना नदी राजनगर से लगभग 175 मील दूर है। सुल्तान वाली एक्सप्रेस ट्रेन रात को कम से कम 2 बजे उस पुल पर से गुजरी होगी। उस समय किसी के नदी के आसपास होने की संभावना भी नहीं है।
अब दाऊद ने यूसुफ को रुपए देकर पहले से ही इस बात का इंतजाम कर दिया होगा कि वो ठीक समय पर आकर सुल्तान की लाश नदी में से निकाल कर ले जाए और उसे कहीं ठिकाने लगा दे। यूसुफ द्वारा किराए पर ली गई कार आपके कथनानुसार लगभग 360 मील चली है। राजनगर से सोना नदी तक जाने और लौटने का फासला भी लगभग इतना ही है। डिक्की में मिली सोना नदी की रेतीली मिट्टी भी यही सिद्ध करती है कि यूसुफ कार लेकर सोना नदी तक गया था और सुल्तान की लाश उसने शायद नदी से निकालकर पहले डिक्की में रखी थी। करेक्ट, कर्नल मुखर्जी संतुष्ट स्वर से बोले। हर बात स्पष्ट रूप से इस ओर संकेत करती है कि हत्यारा अबू दाऊद है, लेकिन अबू दाऊद के विरुद्ध कुछ सिद्ध करने के लिए यूसुफ की गिरफ्तारी बहुत जरूरी है। यूसुफ के बयान के बिना अबू दाऊद के विरुद्ध कुछ भी सिद्ध नहीं किया जा सकता। बिना ठोस सबूत के हम अबू दाऊद पर हाथ डालने का हौसला नहीं कर सकते। विदेश मंत्रालय से हमें विशेष रूप से आदेश मिला है कि केवल संदेह के आधार पर हम इस केस से संबंधित किसी आदमी के विरुद्ध कोई कार्यवाही ना करें। और फिर अबू दाऊद तो शेखर का होने वाला सुल्तान है, उसके विरुद्ध कुछ कर चुकने के बाद भी पता नहीं हम उसका कुछ बिगाड़ सकेंगे या नहीं। अबू दाऊद को हत्यारा सिद्ध करके तो शायद हम इतना ही संतोष हासिल कर सकेंगे कि सुल्तान की हत्या का कारण उनकी अंदरूनी राजनीति थी, इसमें किसी भारतीय नागरिक या वर्ग का हाथ नहीं था। संभव है सुल्तान की लाश सोना नदी के आसपास ही कहीं जमीन में दफनाई गई हो। मैंने भी यही बात सोची थी। मैं सोना नदी के आसपास के इलाके के चप्पे चप्पे की तलाश करवा रहा हूँ। अगर सुल्तान की लाश कहीं दफनाई गई मिल गई तो फौरन मुझे सूचित कर दिया जाएगा। लेकिन मिस्टर, इस समय सुल्तान की लाश के मिलने से भी ज्यादा महत्वपूर्ण है यूसुफ का मिलना। अगर यूसुफ मिल जाएगा तो हम उससे ये भी कबूलवा लेंगे कि सुल्तान की लाश कहाँ छुपाई है। सुनील विचारपूर्ण मुद्रा बनाए चुपचाप कर्नल मुखर्जी के सामने बैठा रहा। कर्नल मुखर्जी अपनी जेब से पाइप और तंबाकू पाइप निकालकर पाइप तैयार करने में जुट गए। अबू दाऊद, शिहाब अल जूरी और उनके नौकर वगैरह इस समय कहाँ हैं? मुखर्जी ने पाइप सुलगाते हुए पूछा।
शिहाब अल जूरी और नौकर तो इस समय राजदूत होटल में है, लेकिन अबू दाऊद वहां से फ्रांसीसी दूतावास की शरण में पहुंच गया है। क्यों? मुखर्जी के माथे पर बल पड़ गए। प्रत्यक्ष है कि वो फ्रांसीसी दूतावास में स्वयं को ज्यादा सुरक्षित समझता है। पहले पुलिस तफ्तीश के लिए दन दनाते हुए जब चाहे उसके पास पहुंच जाती थी, और अब अबू दाऊद ने संपर्क स्थापित करने के लिए उन्हें फ्रांसीसी राजदूत से प्रार्थना करनी पड़ती है। सुना है वो लोग उसे चुपचाप शहकर रवाना करने की फिराक में हैं। मुखर्जी चिंतापूर्ण ढंग से सिर हिलाते हुए पाइप के कश लगाते रहे। यूसुफ को पकड़ने की एक तरकीब मेरे दिमाग में आई है, अंत में सुनील बोला। क्या? मुखर्जी आशापूर्ण स्वर से बोले। अबू दाऊद की ओर से यूसुफ को अरबी भाषा में एक चिट्ठी लिखी जाए। कैसी चिट्ठी? मैं अभी आपको लिखकर बताता हूँ, सुनील बोला। सुनील कागज और पेन लेकर चिट्ठी लिखने में जुट गया। 5-6 बार की काट पीट के बाद अंत में उसने जो चिट्ठी तैयार की वो इस प्रकार थी। यूसुफ, तुम मेरी उम्मीदों पर एकदम खरे उतरे हो। सोमवार की रात को तुमने जो काम किया है उसके लिए मैं तुम्हारा आभारी हूँ और तुम पर बहुत खुश हूँ। दुर्भाग्यवश कुछ बातें मेरी उम्मीद के खिलाफ हो गई हैं। पुलिस मेरे पीछे पड़ी हुई थी, इसलिए मुझे फ्रांसीसी दूतावास में शरण लेनी पड़ी है। ये पत्र भी मैं तुम्हें फ्रांसीसी दूतावास से ही लिख रहा हूँ। फ्रांसीसी राजदूत ने मुझे कल ही भारत से बाहर भिजवाने का इंतजाम कर देने का वादा किया है। कल शाम को एक फ्रांसीसी हवाई जहाज सीरिया जा रहा है। वहां से फौरन ही मुझे शेकर पहुंचा दिया जाएगा। फ्रेंच सरकार ने मुझे शेकर में हुकूमत को अपने अधिकार में करने में सहायता देने का पूरा इंतजाम कर दिया है। शेकर में भी मेरे अपने आदमी मेरी वापसी की प्रतीक्षा कर रहे हैं। बीच में अगर अंग्रेज सरकार कोई दखल देगी तो फ्रांसीसी उन्हें संभाल लेंगे। मुझे मालूम हुआ है कि राजनगर की पुलिस तुम्हारे पीछे पड़ी हुई है। किसी प्रकार पुलिस को मालूम हो गया है कि तुम मेरे सहयोगी हो और मेरे भाई के गायब हो जाने में तुम्हारा भी हाथ है। पुलिस हाफिज के होटल में तुम्हें फांसने के लिए जाल बिछाए बैठी है। तुमने मेरी बहुत सहायता की है, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ खतरे में छोड़कर नहीं जाना चाहता।
मैंने फ्रांसीसी राजदूत को इस बात के लिए तैयार कर लिया है कि वो मेरे साथ ही तुम्हारे लिए भी भारत से शेखर की ओर प्रस्थान का इंतजाम कर दे, लेकिन ये तभी संभव होगा जब तुम कल रात 10 बजे से पहले राजधानी में पहुंच जाओ। कल रात को 9 से लेकर 10 बजे तक फ्रांसीसी दूतावास का एक आदमी फ्रांसीसी दूतावास के मुख्य द्वार के सामने तुम्हारी प्रतीक्षा करेगा। ये पत्र भी फ्रांसीसी दूतावास का ही एक कर्मचारी ला रहा है। वो पत्र को हाफिज के होटल में हाफिज के पास छोड़ जाएगा। मुझे पूरा विश्वास है कि तुम जहां भी होगे हाफिज किसी न किसी प्रकार ये पत्र तुम्हारे पास पहुंचा देगा। पत्र मिलते ही फौरन राजनगर से चल देना और किसी भी प्रकार कल 10 बजे से पहले फ्रांसीसी दूतावास के मुख्य द्वार के सामने पहुंच जाना। 10 बजे के बाद मैं राजधानी से रवाना हो जाऊंगा और फिर तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूंगा। सुल्तान अबू दाऊद। सुनील पत्र मुखर्जी के हाथ में रख दिया और बोला, इसका अरबी भाषा में अनुवाद करवाना पड़ेगा। मुखर्जी ने पत्र पढ़ा। पढ़ चुकने के बाद बोले, तुम्हें उम्मीद है कि इस पत्र से कोई नतीजा निकलेगा? ट्राई कर लेने में क्या हर्ज है सर? अच्छी बात है, लेकिन ये जरूरी है कि ये पत्र फ्रांसीसी दूतावास के छपे हुए लेटर पैड पर लिखा जाए और इसे कोई फ्रांसीसी ही लेकर हाफिज के होटल में पहुंचे। उसका इंतजाम हो जाएगा, मुखर्जी विश्वासपूर्ण स्वर से बोले। फ्रांसीसी दूतावास की चार दीवारी में बने विशाल फाटक से थोड़ी दूर एक कूड़ा ढोने वाला ट्रक खड़ा था। उस ट्रक की अगली सीट पर colonel Mukherjee, police superintendent Kapoor और सुनील छुपे बैठे थे। ट्रक के पिछले भाग में चार सिपाही छुपे गए थे। दूतावास के फाटक से थोड़ा हटकर एक फ्रांसीसी युवक टहल रहा था। कर्नल मुखर्जी ने अपनी घड़ी पर दृष्टि डाली। 9:45 बज चुके थे। उन्होंने प्रश्न सूचक दृष्टि से सुनील की ओर देखा। सुनील ने अनभिज्ञतापूर्ण ढंग से कंधे उचका दिए। निर्धारित समय के केवल 15 मिनट बाकी रह गए थे और अभी तक यूसुफ के दर्शन नहीं हुए थे। संभव है, मुखर्जी बोले, हाफिज यूसुफ तक हमारी चिट्ठी पहुंचाने में सफल ना हो सका हो।
संभव है, सुनील ने स्वीकार किया। और फिर ये भी तो जरूरी नहीं कि। सर, सुनील ने मुखर्जी का कंधा दबाकर सामने सड़क की ओर संकेत किया। एक आदमी बड़ी सावधानी से चलता हुआ फ्रांसीसी दूतावास के फाटक की ओर बढ़ रहा था। वो फाटक के समीप पहुंचकर तनिक हिचकिचाया। फ्रांसीसी युवक उस आदमी की ओर बढ़ा। एक क्षण तक दोनों में कुछ बातें हुई और फिर फ्रांसीसी युवक ने एक सिगरेट निकालकर अपने होंठों में लगाया और फिर लाइटर द्वारा उसे सुलगा लिया। ये इस बात का संकेत था कि आगंतुक यूसुफ ही था। फ्रांसीसी युवक को यूसुफ का हुलिया अच्छी तरह समझा दिया गया था। कपूर ने संकेत किया। तत्काल चारों सिपाही ट्रक से नीचे कूद पड़े और यूसुफ की ओर बढ़े। अगले ही क्षण यूसुफ को गिरफ्तार करके उसके हाथों में हथकड़ियां डाल दी गई। मैंने क्या किया है? यूसुफ आतंकित स्वर से बोला। मुझे गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है? किसी ने उत्तर देने का उपक्रम नहीं किया। एक सिपाही वहां से हटा और पेड़ों के झुरमुट में खड़ी पुलिस को एक जीप को ड्राइव करता हुआ फाटक के समीप ले आया। सब लोग जीप में सवार हो गए। यूसुफ को पुलिस हेडक्वार्टर में ले जाया गया। तब तक यूसुफ पर स्थिति का बड़ा गहरा मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ चुका था। पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचने तक वो बेहद आतंकित दिखाई दे रहा था। आप लोगों से जरूर कोई गलती हो गई है, यूसुफ भयभीत स्वर से बोला। शायद आप और किसी आदमी के वहम में मुझे गिरफ्तार कर बैठे हैं। कोई वहम नहीं हुआ यूसुफ, कपूर व्यंग्यपूर्ण स्वर से बोला। हम लोग तुम्हें ही गिरफ्तार करना चाहते थे। लेकिन मैंने क्या किया है? तुमने सुल्तान अहमद बिन सईद के हत्यारे की सहायता की है। ये झूठ है, मैंने तो सुल्तान की सूरत भी नहीं देखी है। मैंने तो। ड्रामा करने से कोई फायदा नहीं होगा यूसुफ, कपूर उसकी बात काटकर बोला। हम तुम्हारे बारे में सब कुछ जानते हैं। अबू दाऊद की जिस चिट्ठी को पढ़कर तुम फ्रांसीसी दूतावास के सामने पहुंचे थे, वो चिट्ठी अबू दाऊद ने नहीं, हमने लिखी थी। शहजादे अबू दाऊद ने तुम्हें सुल्तान की लाश को ठिकाने लगाने के लिए किराए पर लिया था। आधी रात के बाद तुम ही अपने दो साथियों के साथ सोना नदी में से सुल्तान की लाश निकालने के लिए गए थे।
ये सब झूठ है, यूसुफ चिल्लाया। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। चिल्लाने से कोई फायदा नहीं होगा, कपूर कठोर स्वर से बोला। तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम चुपचाप अपना अपराध स्वीकार कर लो और हत्यारे को गिरफ्तार करने में हमारी सहायता करो। पुलिस के साथ आंख मिचोली का खेल खेलने की कोशिश करोगे तो तुम्हारी बहुत दुर्गति होगी। लेकिन मैं सच कहता हूं, मैंने कुछ नहीं किया है, यूसुफ गिड़गिड़ाया। क्या ये तुम्हारा आखिरी जवाब है? ये सच्चा जवाब है। अच्छी बात है बेटे, कपूर अपनी आस्तीनें चढ़ाता हुआ बोला। कर्नल साहब, आप लोग जरा दूसरे कमरे में चले जाइए। कर्नल मुखर्जी ने प्रश्न सूचक ढंग से भवें उठाई। कपूर के चेहरे पर एक आश्वासनपूर्ण मुस्कुराहट थी। आओ सुनील, मुखर्जी सुनील से बोला। दोनों कमरे से बाहर निकल आए। एक सिपाही ने उनके बाहर निकलते ही द्वार बंद कर दिया। द्वार बंद होने से पहले उनके कानों में कपूर की आवाज पड़ी, तैयार हो जाओ बेटा। 5 मिनट बाद एक सिपाही उन्हें फिर पहले वाले कमरे में लिवा ले गया। यूसुफ अपने पहले वाले स्थान पर ही बैठा था, लेकिन इस बार वो एक ऐसे जानवर की तरह भयभीत था जिसकी तत्काल की बलि दी जाने वाली हो। भय और आतंक से उसके नेत्र बाहर को उबले पड़ रहे थे और उसके चेहरे की चमड़ी राख की तरह सफेद थी। मैंने कुछ नहीं किया है, यूसुफ सुबकता हुआ कह रहा था। मैंने तो केवल रुपया लेकर सुल्तान की लाश को सोना नदी में से निकालकर ठिकाने लगाया है। कहाँ? कपूर ने प्रश्न किया। सोना नदी से 1 मील दूर एक कब्रिस्तान है। उस कब्रिस्तान की एक कब्र को खोदकर हमने सुल्तान की लाश उसमें दफना दी थी। कौन सी कब्र में? मैं चलकर दिखा देता हूं। तुम्हें ये काम करने के लिए किसने कहा? शहजादा अबू दाऊद ने। उसने तुम्हें कितने रुपए दिए थे? 10,000 रुपए, और सफलतापूर्वक ढंग से काम हो जाने पर और रुपया देने का वादा किया था। अगर तुम्हें अबू दाऊद के सामने ले जाया जाए तो क्या तुम उसको उस आदमी के रूप में पहचान लोगे जिसने तुम्हें 10,000 रुपए के बदले में सुल्तान की लाश ठिकाने लगाने के लिए कहा था? नहीं, यूसुफ धीरे से बोला। कमरे में मौजूद सारे आदमी हैरानी से यूसुफ का मुंह देखने लगे। कपूर का चेहरा लाल हो गया। क्या बक रहे हो? वो चिल्लाया। मैं सच कह रहा हूं साहब, यूसुफ भयभीत स्वर से बोला। मैंने शहजादा अबू दाऊद की सूरत नहीं देखी है।
तो फिर सौदा कैसे हुआ? टेलीफोन पर। और तुम्हें रुपए कैसे मिले? मुझे सम्राट होटल में आने के लिए कहा गया था। मुझे कहा गया था कि मैं सम्राट होटल में पहुंचकर होटल के किसी वेटर के हाथ एक कागज पर अपना नाम लिखकर ऊपर भेज दूंगा। क्या तुमने ऐसा किया था? जी हाँ। फिर एक आदमी नीचे आकर मुझे उस फ्लोर पर ले गया था जहां सुल्तान की पार्टी ठहरी हुई थी। वो आदमी अरब था क्या? मैंने ध्यान नहीं दिया था। ऊपर तुम्हें कौन से कमरे में ले जाया गया था? गलियारे के दाईं ओर से तीसरे कमरे में। दाईं ओर से तीसरा स्वीट अबू दाऊद का था, सुनील बोला। आई सी, कपूर बोला और फिर दोबारा यूसुफ से संबोधित हुआ। फिर आगे? नौकर मुझे उस कमरे में छोड़कर चला गया। उस कमरे में कोई भी नहीं था। मेरे सामने एक दरवाजा था जो उस कमरे को पिछले कमरे से मिलाता था। थोड़ी देर के बाद मुझे उस कमरे में से किसी ने आवाज देकर समीप आने के लिए कहा। मैं उस दरवाजे के समीप पहुंच गया। मैं दरवाजे से भीतर घुसने लगा तो किसी ने मुझे अधिकारपूर्ण स्वर से कहा, वहीं ठहरो। मैं दरवाजे के पास ठहर गया। तुम्हें दूसरी ओर खड़े आदमी की सूरत दिखाई नहीं दी क्या? नहीं साहब, दरवाजा केवल 3-4 इंच खुला था और उसमें से मुझे केवल यही दिखाई दिया कि कोई आदमी अरब ड्रेस पहने हुए कुर्सी पर बैठा हुआ है। फिर उस आदमी ने मुझे सारी बात समझा दी कि वो मुझसे क्या चाहता है। मुझे रात को 2 बजे के करीब सोना नदी के पुल के नीचे पहुंच जाना था। ट्रेन में से एक बोरा नदी में फेंका जाना था, जिसे नदी में से निकालकर मैंने कहीं ऐसी जगह दबा देना था जहां से वो बोरा दोबारा हासिल ना हो सके। बोरा? जी हाँ। क्या उस आदमी ने तुम्हें ये नहीं बताया कि बोरे में क्या था? उसने मुझे स्पष्ट शब्दों में नहीं कहा था, लेकिन मैं समझ गया था कि बोरे में कोई लाश ही होगी। 10,000 रुपए की मोटी रकम से मैं ऐसे ही किसी काम की अपेक्षा भी कर रहा था। फिर तो तुम्हें यह भी मालूम नहीं होगा कि बोरे में किसकी लाश थी। मुझे बताया नहीं गया था, लेकिन बोरा नदी में से निकालने के बाद मैंने उसे खोलकर देखा था और उसमें सुल्तान अहमद बिन सईद की लाश देखकर मेरे हाथ पांव फूल गए थे। मुझे ये कभी नहीं सूझा था कि मैं स्वयं सुल्तान की हत्या के षड्यंत्र में हिस्सेदार बनाया जा रहा हूँ।
यही वजह थी कि सुल्तान की लाश दफनाने के बाद मैंने अपनी भलाई इसी में समझी कि मैं फौरन राजनगर से गायब हो जाऊं। लेकिन जब हाफिज ने मुझे ये चिट्ठी पहुंचाई तो मैं सचमुच ही ये समझा कि शहजादा अबू दाऊद मेरी सेवाओं से खुश होकर मुझे अपने साथ शहकर ले जाना चाहता है। छोड़ो, तुम ये बताओ फिर सम्राट होटल में क्या हुआ? वहां दरवाजे के पीछे आदमी ने मुझे सारी स्कीम समझा दी और फिर दरवाजे में से हाथ निकालकर मेरी ओर 10,000 रुपये बढ़ा दिए। हाथ दोबारा पहचान सकते हो क्या? हाथ एक सफेद रंग के दस्ताने से ढका हुआ था। मतलब ये कि तुम्हारे पास जानने का कोई साधन नहीं है कि जिस आदमी से तुम बात कर रहे थे वो वाकई अबू दाऊद था, सुनील तनिक निराश स्वर में बोला। उस आदमी ने कहा था कि वो अबू दाऊद है और टेलीफोन पर बात करने वाले आदमी ने भी अपना नाम अबू दाऊद बताया था। नाम से क्या होता है? तुमने उसकी सूरत तो नहीं देखी। नाम तो अपना मैं भी अबू दाऊद बता सकता हूं। लेकिन मैंने कितनी ही देर आदमी की आवाज भी सुनी थी, यूसुफ बोला। आवाज? हाँ, सुनील एकाएक आशान्वित हो उठा। तुम उस आदमी की आवाज दोबारा सुनो तो पहचान लोगे ना? फौरन पहचान लूंगा, यूसुफ विश्वासपूर्ण स्वर से बोला। सुनील ने कपूर की ओर देखा। इसका मतलब तो ये हुआ, कपूर अंग्रेजी में बोला, कि डोरिस हत्यारी नहीं हो सकती। संभव है डोरिस का कोई मर्द साथी हो, सुनील बोला। यूसुफ से बात उस मर्द साथी ने की हो और सुल्तान की हत्या करके उसे बोरे में बंद करके खिड़की से बाहर धकेलने का काम डोरिस ने किया हो। डोरिस के आकार के सामने तो सुल्तान अहमद बच्चा मालूम होता था। डोरिस के लिए सुल्तान को उठाकर चलती गाड़ी में बाहर फेंक देना मामूली बात है। You are right, Kapoor बोला। यूसुफ, सुनील यूसुफ से संबोधित हुआ। हाँ साहब, जो आवाज तुमने सुनी थी वो किसी मर्द की ही थी ना? बिल्कुल साहब, शक की कोई गुंजाइश नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई औरत आवाज बदलकर बोल रही हो? नहीं साहब, ये मुमकिन नहीं है। टेलीफोन पर और होटल में मैंने उस आदमी से कितनी ही देर बातें की थी। वो एकदम साफ सुथरी हमवार मर्दानी आवाज थी। कोई अगर आवाज बदलकर बोल रहा होता तो कभी आवाज की समानता में फर्क आता।
आवाज बदलने में कई बार लोग करिश्मा कर दिखाते हैं। फिर तो साहब, अगर कोई औरत मर्दानी आवाज में बोल रही थी तो वो करिश्मा ही था। और फिर तुम दरवाजे के दूसरी ओर मौजूद आदमी की सूरत भी नहीं देख पाए थे। तुमने केवल एक दस्ताने वाला हाथ और अरब ड्रेस ही देखी थी। संभव है दरवाजे के पीछे कोई औरत मर्दाना अरब ड्रेस पहने हुए बैठी हो। लेकिन अभी आपने कहा था कि वो कमरा अब दाऊद का। शाम को अबू दाऊद अपने कमरे में मौजूद नहीं था। संभव है कोई तुम्हें इस वहम में रखना चाहता हो कि तुम अबू दाऊद से बात कर रहे हो, इसलिए अबू दाऊद की गैर मौजूदगी में उसने अबू दाऊद का कमरा इस्तेमाल कर लिया हो। यूसुफ चुप रहा। सुनील यूसुफ के बोलने की प्रतीक्षा करता रहा। आपके कहने के ढंग से तो मुझे हर बात संभव दिखाई दे रही है साहब, लेकिन फिर भी मुझे पूरा विश्वास है कि जो आवाज़ मैंने सुनी थी वो किसी आदमी की थी, किसी औरत द्वारा आदमी की आवाज़ की नकल नहीं थी। मैं उस आवाज़ को लाखों में पहचान सकता हूँ। सुनील कपूर की ओर घूमा और बोला, इसको अबू दाऊद की आवाज़ सुनवानी चाहिए। लेकिन कैसे? कपूर हाथ फैलाकर बोला, अबू दाऊद जो फ्रेंच एम्बेसी में है, हमें उसे वहां से जबरदस्ती बाहर नहीं निकाल सकते। फ्रांसीसी राजदूत उसकी सुरक्षा के लिए भारत सरकार से किसी भी प्रकार का झगड़ा करने के लिए तैयार है। उसका कथन है कि शहजादा अबू दाऊद भारत के एक मित्र देश का होने वाला सुल्तान है। पुलिस को उससे साधारण पेशेवर मुजरिम की तरह जिरह करने का कोई अधिकार नहीं है। लेकिन अगर हम अबू दाऊद से टेलीफोन पर ही कुछ सवाल पूछें, तब तो फ्रांसीसी राजदूत को कोई ऐतराज नहीं होगा ना? शायद नहीं, कपूर संदिग्ध स्वर से बोला। करें टेलीफोन? हाँ हाँ, क्यों नहीं। कपूर ने टेलीफोन का रिसीवर उठाया और फ्रांसीसी दूतावास में राजदूत का निजी टेलीफोन नंबर डायल कर दिया। दूसरी ओर कनेक्शन मिलते ही कपूर चिकने चुपड़े स्वर से बोला, गुड इवनिंग सर, मैं हेडक्वार्टर से पुलिस सुपरिटेंडेंट कपूर बोल रहा हूँ। अगर आप एक मिनट के लिए प्रिंस अबू दाऊद को टेलीफोन पर बुला दें तो बड़ी कृपा होगी। मैं उनसे कुछ बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न पूछना चाहता हूँ।
नहीं सर, हमारा प्रिंस को परेशान करने का कोई इरादा नहीं है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, उनसे केवल युक्ति युक्त संगत प्रश्न ही पूछे जाएंगे। जी हाँ, अगर प्रिंस को हमारे कुछ प्रश्न आपत्तिजनक लगे तो वे बेशक उनका उत्तर देने से इनकार कर दें और टेलीफोन बंद कर दें। Thank you sir, मैं होल्ड करता हूँ। राजदूत अबू दाऊद को टेलीफोन पर बुला रहा है, कपूर माउथपीस को हाथ से ढककर बोला। वेरी गुड, सुनील बोला। और तुम? कपूर यूसुफ से बोला, तैयार हो जाओ, मैं अभी तुम्हें एक आदमी की आवाज़ सुनवाऊंगा। तुम गौर से सुनकर बताना कि क्या ये वही आवाज़ नहीं है जो तुमने पहले हाफिज के होटल में टेलीफोन पर और फिर सम्राट होटल में अबू दाऊद के कमरे में सुनी थी। यूसुफ ने स्वीकृति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। उसी क्षण अबू दाऊद शायद लाइन पर आ गया। Good evening prince Abu Dawood, Kapoor mouthpiece से हाथ हटाकर बोला। Superintendent Kapoor on this side. क्या आप मुझे ये बताने की कृपा करेंगे कि सोमवार की शाम को आप राजनगर में कहां कहां गए थे और किन किन लोगों से मिले थे? कपूर एक क्षण सुनता रहा और फिर उसने जल्दी से रिसीवर यूसुफ के कानों से लगा दिया। यूसुफ काफी देर तक बड़ी गौर से अबू दाऊद की आवाज सुनता रहा और फिर उसने नकारात्मक ढंग से सिर हिला दिया। कपूर ने रिसीवर अपने कान से लगा लिया। Thank you Prince, वो थोड़ी देर बाद बोला और उसने रिसीवर को क्रेडल पर रख दिया। ये वो आवाज नहीं थी? कपूर ने पूछा। नहीं, यूसुफ निश्चयात्मक स्वर में बोला, इस आवाज में खिलंदड़पन है। जिस आदमी ने मुझसे बात की थी उसकी आवाज तो बड़ी परिपक्व और धीर गंभीर थी। तुम्हें धोखा तो नहीं हो रहा है ना? मैं दावा कर सकता हूं साहब, ये वो आवाज नहीं थी। अबू दाऊद तो हमारे संदेह के दायरे से साफ निकल गया, कपूर गंभीर स्वर से अंग्रेजी में बोला। आप अबू दाऊद के दो निजी नौकरों को भूल रहे हैं, सुनील बोला। संभव है अबू दाऊद के आदेश पर उन नौकरों में से किसी ने यूसुफ से बात की हो। संभव है, हम नौकरों को भी चेक करते हैं। और वो यूसुफ को सिपाहियों के हवाले करके कमरे से बाहर की ओर बढ़ चला। मेरा क्या होगा साहब? यूसुफ ने दीन स्वर से आवाज में पूछा। कपूर ने उत्तर नहीं दिया।
यूसुफ द्वारा बताए हुए स्थान से वो बोरा खोद कर निकाला गया जिसमें सुल्तान की लाश बंद थी। सुल्तान के पेट में जहर की भारी मात्रा पाई गई। शिहाब अल जूरी ने लाश को देखा और वो बच्चों की तरह रोने लगा। कुछ तो लाश जमीन में दबी रहने के कारण सड़ गई थी, शेष कसर पोस्टमार्टम ने पूरी कर दी थी। शिहाब अल जूरी ने सरकारी तौर से अधिकारियों से प्रार्थना की कि सुल्तान अहमद बिन सईद की लाश को शीशे की चादरों वाले ताबूत में बंद करके उसके हवाले कर दिया जाए और स्वयं उसकी लाश के साथ फौरन शेकर लौट जाने का समुचित इंतजाम कर दिया जाए, ताकि सुल्तान के शव का अंतिम संस्कार उसकी मातृभूमि में हो सके। भारत सरकार ने शिहाब अल जूरी को हर प्रकार की सहायता देने का पूरा आश्वासन दिया। अगले दिन सुबह सवेरे सुनील शिहाब अल जूरी से उसके होटल के स्वीट में मिला। उसका भीतर चिराग अली भी उसके साथ उसी होटल में उसके स्वीट के बगल के कमरे में ठहरा हुआ था। चिराग अली सुनील को शिहाब अल जूरी के स्वीट के ड्राइंग रूम में छोड़ गया। शिहाब अल जूरी नेत्र बंद किए तस्बीह के मन के फेर रहा था। सुनील के आगमन की आहट सुनकर उसने नेत्र खोल दिए। आओ बेटा, वो विषादपूर्ण ढंग से मुस्कुराता हुआ बोला। सुल्तान की हत्या अबू दाऊद ने की है, इस बात की ओर संकेत करने वाले कई सबूत मिले हैं, सुनील बोला। लेकिन हम निर्विवाद रूप से ये सिद्ध नहीं कर सके हैं कि वही हत्यारा है। भारत सरकार तो अबू दाऊद के निर्विवाद रूप से हत्यारा सिद्ध हो जाने के बाद भी शायद उस पर मुकदमा ना चला पाए। अभी भी वो फ्रांसीसी दूतावास की शरण में है और पुलिस की पकड़ से पूरी तरह परे है। सुना ये गया है कि फ्रांसीसी राजदूत उसे चुपचाप भारत से निकालकर शेकर पहुंचाने का इंतजाम कर रहा है। मैं ये पूछना चाहता था कि क्या आप लोग भी अपने मुल्क में अबू दाऊद को कोई सजा नहीं दे सकते? क्या आप एक हत्यारे को अपना सुल्तान कबूल कर लेंगे? बेटा, शिहाब अल जूरी गहरी सांस लेकर बोला, शेखर आपके और आप जैसे अन्य मुल्कों जैसा व्यवस्थित और सभ्य मुल्क नहीं है। वहां तो जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला उसूल चलता है। अबू दाऊद का शेखर में काफी दबदबा है। वैसे तो सुल्तान अहमद की मौत के बाद गद्दी का हकदार भी वही है, लेकिन ये बलपूर्वक गद्दी हथिया सकता है। इसके शेखर पहुंचते ही शेखर के सारे देशद्रोही इसके अनुयायी हो जाएंगे और ये जबरदस्ती शेखर का सुल्तान बन बैठेगा।
अबू दाऊद के सुल्तान बनने के बाद आपकी क्या स्थिति होगी? मेरी तो शायद ये गर्दन ही उड़वा देगा। आप ऐसे गंदे आदमी को सुल्तान बनने से नहीं रोक सकते क्या? अगर खलीफा अबू दाऊद के विरुद्ध हो जाए तो इसे सुल्तान बनने से रोका जा सकता है। खलीफा कौन? खलीफा हमारा सबसे बड़ा धार्मिक नेता है। उसके आदेश को टालने का हौसला देशद्रोहियों में भी नहीं है। एकाएक सुनील की नजर कमरे के कोने के एक शेल्फ में पड़ी, एक अरबी ढंग की जूती पर पड़ी। अनजाने में एक जूती उलट गई थी। फिर सुनील ने शिहाब अल जूरी के पैरों की ओर देखा। वो काले रंग के स्लीपर पहने हुए था। अगर खलीफा अबू दाऊद के खिलाफ हो जाए तो फिर सुल्तान कौन बनेगा? सुनील ने पूछा। हुसैन अल फैज, शिहाब अल जूरी ने बताया। वो लगभग 18 साल का होनहार युवक है और अहमद और अबू दाऊद का भतीजा है। मदीना के मौलवियों के निजी निरीक्षण में शुद्ध इस्लाम ढंग से उसकी शिक्षा दीक्षा हुई है। मुझे आशा है कि शेखर के लोग उसे सुल्तान के रूप में पसंद करेंगे। इस समय कहाँ है वो? उसके हित चिंतकों ने उसे एक गुप्त स्थान पर रखा हुआ है ताकि वो शाही खानदान के अन्य सदस्यों की ईर्ष्यापूर्ण निगाहों से बचा रहे। लेकिन अगर उसके सुल्तान बनने का अवसर सामने आया तो वो उचित समय में शेखर में पहुंचा दिया जाएगा। उसका झुकाव अंग्रेजों की ओर होगा या फ्रांसीसियों की ओर? सुनील बोला। एक 18 साल के लड़के से आप लोगों को इस प्रकार की राजनीति के ज्ञान की आशा नहीं रखनी चाहिए, लेकिन शेखर के हित चिंतक यही कोशिश करेंगे कि वो एक अच्छा सुल्तान बने, अपनी धार्मिक भावनाओं को शेखर का सुल्तान बनने के बाद भी कायम रखे, शेखर की जनता का हित सोचे और अपने पुरखों की तरह अपनी निजी सुख सुविधा के लालच में विदेशी शक्तियों की ओर झुकने या उनके हाथों शेखर का सौदा करने के बारे में सोचे भी नहीं। और न जाने क्यों शिहाब अल जूरी का गला भर आया। सुल्तान बनने के मामले में आप तो हुसैन अल फैज का ही पक्ष लेंगे, आपका तो उससे बहुत मोह मालूम होता है। मेरी पुश्तों ने शाही खानदान का नमक खाया है। मैं वही करूंगा जो सल्तनत के लिए भला समझूंगा। मेरा प्रयत्न यही होगा कि हुसैन अल फैज शेखर का सुल्तान बने और मुल्क अबू दाऊद जैसे गुंडे के हाथों में पड़कर फ्रांसीसियों का गुलाम बनने से बच जाए। मैं केवल शेखर का वजीर ही नहीं, शाही इमाम भी हूँ। शाही खानदान के हित के साथ साथ मुझे शेखर की जनता के हित के बारे में भी सोचना है।
और शिहाब अल जूरी जल्दी जल्दी तस्बीह फेरने लगा। सुनील कुछ क्षण विचारपूर्ण मुद्रा बनाए चुपचाप बैठा रहा। अंत में वो उठ खड़ा हुआ। आप शिखर कब रवाना हो रहे हो? जब आपकी सरकार मेरी रवानगी का इंतजाम कर देगी। शायद आज ही रात को। शायद। अच्छा, मैं चलता हूँ। आपको कष्ट देने के लिए माफी चाहता हूँ। अल्लाह तुम्हारा भला करे। शिहाब तस्बीह वाला हाथ उठाकर आशीर्वाद सा देता हुआ बोला। सुनील कमरे से बाहर निकल आया। शिहाब का कमरा चौथी मंजिल पर था। वो लिफ्ट में प्रवेश कर गया और उसे 8वीं मंजिल पर ले गया। वो लिफ्ट से बाहर निकल आया। लिफ्ट का स्वचालित दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। सुनील ने अपनी जेब से सिगरेट लाइटर निकाला और उसे अपने रुमाल में लपेट दिया। उसने दोबारा लिफ्ट का बटन दबाया। लिफ्ट का दरवाज़ा फिर खुल गया। सुनील बाहर ही खत्म प्रतीक्षा करता रहा। एक निश्चित समय के बाद लिफ्ट का द्वार फिर बंद होने लगा। इससे पहले कि दोनों द्वार अपनी पटरियों पर सरकते हुए एक दूसरे से मिल जाते, सुनील ने रुमाल में लपेटा हुआ लाइटर पटरियों पर रख दिया। दोनों द्वार लाइटर के आसपास रुक गए। दोनों के मिलने में लगभग 2 इंच का फासला रह गया था। सुनील ने संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाया और सीढ़ियों के रास्ते चौथी मंजिल पर पहुंच गया। लिफ्ट को उस फ्लोर पर घुमाने वाले बटन में लाल बत्ती जल रही थी। सुनील ने लिफ्ट बुलाने वाला बटन कई बार दबाया, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। स्वचालित लिफ्ट का बिजली का सर्किट तभी पूरा होता था जब दोनों दरवाजे एक दूसरे से पूरी तरह मिल जाएं। सुनील जानबूझकर 8वीं मंजिल पर ऐसा काम कर आया था कि एक दूसरे से ना मिल पाए। परिणाम स्वरूप जब तक दोनों दरवाजों में रुमाल में लिपटा हुआ सिगरेट लाइटर फंसा हुआ था, तब तक लिफ्ट 8वीं मंजिल से हिल भी नहीं सकती थी। वो फिर सीढ़ियों की ओर चल पड़ा और ग्राउंड फ्लोर पर पहुंच गया। होटल की लॉबी में पब्लिक टेलीफोन बूथ मौजूद था। सुनील लपक कर बूथ में घुस गया। उसने उसी होटल का नंबर डायल कर दिया। होटल के स्विच बोर्ड ऑपरेटर की आवाज़ कान में पड़ते ही उसने कॉइन बॉक्स में 10-10 पैसे के 2 सिक्के डाल दिए और जल्दी से बोला, मैं ब्रिटिश दूतावास से बोल रहा हूँ। ब्रिटिश हाई कमिश्नर शेखर के वजीर शिहाब अल उजूरी से बात करना चाहता हूँ।
एक मिनट लाइन होल्ड कीजिए। ओके। थोड़ी देर बाद सुनील के कानों में शिहाब अल जूरी का स्वर सुनाई पड़ा। हेलो, शिहाब अल जूरी बोल रहा हूँ। सुनील एकदम स्वर बदलकर बड़े विनयपूर्ण स्वर से बोला, हेलो सर, मैं रिसेप्शनिस्ट बोल रहा हूँ। ब्रिटिश हाई कमिश्नर आपसे बात करना चाहते हैं। वे नीचे लॉबी में मौजूद हैं। क्या आप थोड़ी देर के लिए नीचे तशरीफ ला सकते हैं? उन्हें आप मेरे स्वीट में भेज दीजिए। शिहाब अल जूरी का स्वर सुनाई दिया। वे ऊपर आ जाते सर, सुनील वैसे ही बदले हुए स्वर में बोला, लेकिन शायद आपको पता नहीं है कि British high commissioner Lord Mayhem एक टांग से लंगड़े हैं और दुर्भाग्यवश लिफ्ट खराब हो गई है। चौथी मंजिल तक सीढ़ियां चढ़ने में उन्हें काफी कठिनाई होगी। एक क्षण शांति रही और फिर शिहाब अल जूरी बोला, मैं आता हूँ। Thank you sir, Sunil बोला। उसने रिसीवर हुक पर टांगा और बूथ से बाहर निकल आया। वो सीढ़ियों की ओर लपका। वो दूसरी मंजिल पर पहुंच गया। उसी क्षण किसी के नीचे उतरने की आहट सुनाई दी। सुनील लपक कर गलियारे में बने क्लॉक रूम में घुस गया। उसने द्वार को थोड़ा सा खोलकर बाहर झांका। शिहाब अल जूरी पैरों में कपड़े के स्लीपर पहने तस्बीह फेरता हुआ सीढ़ियां उतर रहा था। उसके दृष्टि से ओझल होते ही वो क्लॉक रूम से बाहर निकल आया और सीढ़ियों की ओर भागा। दो सीढ़ियां फांदता हुआ चौथी मंजिल पर पहुंचा और सीधा शिहाब अल जूरी के कमरे में घुस गया। एक मिनट बाद जब वो कमरे से बाहर निकला तो उसके चेहरे पर संतुष्टिपूर्ण मुस्कुराहट थी। वो फिर सीढ़ियों के रास्ते 8वीं मंजिल पर पहुंच गया। उसने लिफ्ट के दरवाजों में से अपना रुमाल में लिपटा हुआ लाइटर निकाल लिया। लिफ्ट के दरवाजे फौरन एक दूसरे से मिल गए। उसने दोबारा बटन दबाया और दरवाजे फिर खुल गए। वो लिफ्ट में प्रवेश कर गया। उसने ग्राउंड फ्लोर का बटन दबा दिया। ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचकर वो लिफ्ट से बाहर निकल आया। शिहाब अल जूरी काउंटर पर रिसेप्शनिस्ट के सामने खड़ा था। उसका चेहरा क्रोध से लाल हो रहा था। सुनील सिर झुकाए चुपचाप होटल से बाहर निकल गया। उसने एक टैक्सी को संकेत किया। टैक्सी उसके समीप आकर रुक गई। पुलिस हेडक्वार्टर, वो टैक्सी की पिछली सीट पर बैठता हुआ बोला।
शाम को 5 बजे के करीब पुलिस हेडक्वार्टर के एक कमरे में शिहाब अल जूरी, उसका नौकर चिराग अली, शहजादा अबू दाऊद, उसके दो नौकर और फ्रांसीसी high commissioner superintendent Kapoor, colonel Mukherjee और सुनील मौजूद थे। सुप्रिंटेंडेंट कपूर ने देखा कि शिहाब अल जूरी अपनी अरब ड्रेस के साथ अपने अरबी ढंग की जूती के स्थान पर विलायती ढंग का जूता पहने हुए था। ये जूता आपको कुछ असुविधाजनक नहीं लगता क्या? कपूर ने पूछा। बहुत असुविधाजनक लगता है, शिहाब अल जूरी बोला। मैं ऐसे जूते पहनने का कतई आदी नहीं हूँ। फिर भी आप। मेरी अरबी जूती चोरी हो गई है। चोरी हो गई है? कैसे? कोई मेरे होटल के कमरे में से जूती चुरा कर ले गया है। कमाल है, जरूर किसी वेटर की शरारत होगी। शिहाब अल जूरी ने उत्तर नहीं दिया। सज्जनों, उसी क्षण सुनील बोला, ये आखिरी मौका है जब सुल्तान अहमद बिन सईद की हत्या से संबंधित सारे आदमी एक स्थान पर मौजूद हैं। आज ही रात को हमारे अरब मेहमान और मिस डोरिस सभी भारत से प्रस्थान कर जाएंगे और साथ ही सुल्तान अहमद का हत्यारा भी हमारी पहुंच से दूर हो जाएगा। आपका मतलब है कि यहाँ मौजूद लोगों में से ही सुल्तान का हत्यारा है? ब्रिटिश हाई कमिश्नर बोला। जी हाँ, सुनील ने गंभीर स्वर से उत्तर दिया। ये बात निर्विवाद रूप से सत्य है कि हत्यारा उन्हीं लोगों में से कोई है जो रविवार की रात को सुल्तान अहमद के साथ गाड़ी में मौजूद थे, और वे आदमी हैं सुल्तान के 3 नौकर, अबू दाऊद और उसके 2 नौकर, शिहाब अल जूरी और चिराग अली और मिस डोरिस। जिस ढंग से सुल्तान की हत्या हुई उसमें इस बात की कतई संभावना दिखाई नहीं देती कि कोई बाहरी हत्या कर गया हो। इसलिए सज्जनों, हत्यारा उन्हीं लोगों में से कोई है जिनके मैंने अभी नाम लिए। सुल्तान के डीलक्स कोच में 2 आदमी और भी तो मौजूद थे, डोरिस बोली। जी हाँ, वाजपेयी और बर्माकर नाम के 2 सीक्रेट सर्विस के आदमी कोच में मौजूद थे, लेकिन उन पर संदेह करना बेकार है, वे हत्यारे नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि वे सुल्तान के कोच में सुल्तान की सुरक्षा के लिए नियुक्त किए गए थे, उसकी हत्या के लिए नहीं। अपने विभाग में उनका 20-20 साल का सर्विस का रिकॉर्ड है और हम किसी भी बाहरी आदमी के मुकाबले में उन पर अधिक विश्वास कर सकते हैं। वैसे भी ना तो उन्हें सुल्तान की हत्या कर देने का कोई मौका हासिल था और ना ही उन्हें सुल्तान की हत्या से कोई लाभ पहुंचने वाला था।
ट्रेन में उन्होंने जीवन में पहली बार सुल्तान की सूरत देखी थी। भला ऐसी हालत में वे लोग सुल्तान के हत्यारे कैसे हो सकते हैं? संभव है किसी ने उन्हें ढेर सारा रुपया देकर इस बात के लिए तैयार कर लिया हो कि वो रास्ते में सुल्तान को मारकर ट्रेन से बाहर फेंक दें। ये इसलिए संभव नहीं है क्योंकि राजनगर रेलवे स्टेशन से ट्रेन स्टार्ट होने के 10 मिनट पहले तक खुद वाजपेयी और वर्माकर को भी मालूम नहीं था कि वे ट्रेन में सुल्तान के साथ सफर करने वाले हैं। डोरिस चुप हो गई। और फिर सीक्रेट सर्विस के उन दो आदमियों को निर्दोष सिद्ध करने वाली सबसे बड़ी बात यह है कि मैं जानता हूँ सुल्तान अहमद की हत्या किसने की है। क्या? कई विस्मयपूर्ण स्वर एकदम सुनाई दिए। जी हाँ, मैं जानता हूँ सुल्तान अहमद की हत्या किसने की है, सुनील विश्वासपूर्ण स्वर से बोला। किसने की है? कई स्वरों ने एक साथ पूछा। बताता हूँ, सुनील बोला। पहले मैं कुछ अन्य बातों पर प्रकाश डालना चाहता हूँ। डॉक्टरी जांच से ये बात सिद्ध हो चुकी है कि सुल्तान की मौत जहर भरी ग्लेनॉडरी विस्की को पीने से हुई है। सुल्तान साहब अपने वजीर और शाही इमाम शिहाब अल जूरी की धार्मिक भावनाओं का ख्याल रखते हुए कभी शिहाब अल जूरी के सामने विस्की नहीं पीता था और अपनी विस्की की बोतल को छुपाकर रखता था। मैंने स्वयं राजनगर के सम्राट होटल में सुल्तान को बाथरूम में से विस्की की बोतल निकालकर लाते देखा था। उसी क्षण शिहाब अल जूरी ने द्वार खटखटा दिया और सुल्तान झटपट विस्की की बोतल फिर बाथरूम में छुपा आया था। सुल्तान की दूसरी आदत ये थी कि वो विस्की को नीट पीता था। हत्यारे को सुल्तान की इन दोनों आदतों की जानकारी थी, इसीलिए उसने सुल्तान की हत्या एक बड़ा सरल तरीका सोचा। उसने ट्रेन में चुपचाप सुल्तान की ग्लेनॉडरी विस्की की एक बोतल चुरा ली। इस चोरी का जिक्र सुल्तान के निजी नौकर करामत अली ने किया था। हत्यारे ने उस विस्की की बोतल में जहर मिला दिया और फिर उसे सुल्तान की आइस बॉक्स में रखी बोतल के स्थान पर रख दिया। सुल्तान की अपनी बोतल को उसने चलती ट्रेन में से खिड़की से बाहर फेंक दिया। सुल्तान ने बाद में उसी बोतल में से विस्की पी और उसकी तत्काल मृत्यु हो गई। जहरीली विस्की की बोतल उसके हाथ से छूटकर फर्श पर बिछे कालीन पर आ गिरी और बोतल की ढेर सारी जहरीली शराब कालीन पर बिखर गई। बाद में हत्यारे ने पहले जहरीली शराब की बोतल को और फिर सोना नदी आने पर सुल्तान की लाश को बोरे में बंद करके चलती गाड़ी में से बाहर फेंक दिया।
हत्यारे ने यूसुफ नाम के एक आदमी को पहले ही कहा हुआ था कि वो लाश को नदी में से निकालकर कहीं दफना दे। लेकिन हत्यारे को ये कैसे मालूम था कि सुल्तान ने अपनी विस्की की बोतल आइस बॉक्स में रखी हुई है? अबू दाऊद ने प्रश्न किया। क्योंकि हत्यारे ने सुल्तान को आइस बॉक्स में विस्की की बोतल रखते देखा था। ये कैसे हो सकता है? इसका मतलब तो ये हुआ कि हत्यारा भी उस समय अहमद के कैबिन में मौजूद था। बिल्कुल, आइस बॉक्स सुल्तान के कैबिन से सटे छोटे कैबिन में बाईं ओर था। कैबिन के दाईं ओर शावर था और दोनों भागों के बीच में मोटा पर्दा पड़ा हुआ था। हत्यारा शॉवर वाली साइड में पर्दे के पीछे छुपा हुआ था। शायद हत्यारे के सुल्तान के कैबिन में घुसते ही सुल्तान भी वापस कैबिन में आ गया था और हत्यारा लपक कर पर्दे के पीछे जा छुपा था। उसी क्षण सुल्तान ने आइस बॉक्स से बोतल निकाली होगी और उसमें से थोड़ी विस्की पीकर वहीं रख दी होगी। तुम्हारे पास इस बात का क्या सबूत है कि हत्यारा उस समय पर्दे के पीछे छुपा हुआ था? सुनील ने अपने सामने बड़े बैग में से एक साबुन का टुकड़ा निकालकर यूं मेज पर रख दिया जैसे कोई मदारी झोले में से कबूतर निकाल रहा हो। ये साबुन, वो ड्रामेटिक अंदाज से बोला, मैंने सुल्तान के छोटे कैबिन की शॉवर वाली साइड में से उठाया था। ये फर्श पर पड़ा था और एक पुलिस अधिकारी ने सूत्र के रूप में इसका महत्व समझे बिना इसे उठाकर दीवार के साथ लगी साबुन रखने वाली ट्रे में रख दिया था। ये बड़ा मुलायम साबुन है और अगर आप इसे गौर से देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि इसके आधे भाग पर एक विशेष प्रकार का पैटर्न बन गया है। स्पष्ट है कि अनजाने में किसी का इस साबुन के टुकड़े पर पांव पड़ गया था और उसके जूते के तले का पैटर्न उस समय गीले साबुन पर उभर आया था। साबुन पर जूते के ये निशान सिद्ध करते हैं कि कोई आदमी अंधकार में बिना बत्ती जलाए उस पर्दे के पीछे गया था। वो फर्श पर पड़ा साबुन नहीं देख सका था और उसका पांव पड़ गया था। प्रत्यक्ष है वो आदमी सुल्तान की आज्ञा के बिना कैबिन में आया था और सुल्तान को कैबिन में लौटता देखकर वो पर्दे के पीछे जा छुपा था। ऐसा आदमी हत्यारे के अतिरिक्त और कौन हो सकता है? सुनील क्षण भर के लिए चुप हो गया। कमरे में मौजूद कई लोगों की संदिग्ध निगाहें एक दूसरे पर पड़ रही थी। डोरिस विशेष रूप से अबू दाऊद को घूर रही थी। कौन था वो आदमी? फ्रांसीसी राजदूत ने प्रश्न किया।
अब ये जूती देखिए। सुनील राजदूत के प्रश्न की ओर ध्यान दिए बिना बोला, ये एक विशेष प्रकार की अरबी जूती है जो भारत में उपलब्ध नहीं है। इस जूती के तले पर बने डिजाइन को गौर से देखिए और फिर इसका साबुन पर उभर आए निशानों से मिलान करके देखिए। आपको फौरन मालूम हो जाएगा कि इसी के तले के निशान साबुन पर उभरे हुए हैं, अर्थात ये जिस आदमी की जूती है उसी के पांव के नीचे साबुन आया था, अर्थात वही हत्यारा है। ये जूती किसकी है? कई स्वर एक साथ उभरे। शिहाब अल जूरी की। सबने यूं चिहुक कर शिहाब अल जूरी की ओर देखा जैसे एकाएक उसके सिर पर सींग उगाए हों। स्वयं शिहाब अल जूरी का चेहरा सलेट की तरह साफ था। आप, सुनील शिहाब अल जूरी से संबोधित हुआ, मुझे इतने धर्मपरायण और सच्चे आदमी लगते थे कि मैंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि आप हत्यारे हो सकते हैं, जबकि वास्तव में मुझे शुरू से ही आप पर शक करना चाहिए था। मैं सुल्तान के साथ उसके कैबिन में राजधानी तक सफर करूंगा। इसकी जानकारी केवल आपको थी। आप ही ने इस बात का इंतजाम किया था कि मैं रात भर सम्राट होटल के एक कमरे में कैद रखा जाऊं, ताकि मैं सुल्तान के कैबिन में मौजूद रहकर सुल्तान को मार डालने की आपकी स्कीम में गड़बड़ ना करूं। हाफिज के होटल में यूसुफ को आपने फोन किया था और अबू दाऊद को फंसाने के लिए आपने नाम अबू दाऊद बताया था। आप ही ने अबू दाऊद के कमरे में यूसुफ से बातचीत की थी। सुल्तान के हत्यारे आप हैं। आपने सुल्तान की हत्या की है। मेरे बच्चे, शिहाब अल जूरी शांति से तस्बीह फेरता हुआ बोला, मेरे खिलाफ क्या इतने ही सबूत हैं तुम्हारे पास? अभी एक सबूत और है, सुनील बोला। वो क्या? यूसुफ को बुलाओ। सुनील ने द्वार के समीप खड़े सिपाही को आदेश दिया। फौरन यूसुफ कमरे में प्रविष्ट हुआ। वो शायद दीवार की ओट में ही खड़ा था। अभी आपने क्या पूछा था मुझसे? सुनील बोला। मैंने ये पूछा था, शिहाब अल जूरी शांत स्वर से बोला, कि मेरे खिलाफ तुम्हारे पास इतने ही सबूत हैं क्या? यूसुफ ने शिहाब अल जूरी की आवाज सुनी। उसने चौंक कर उसकी ओर देखा और फिर एकदम बोल पड़ा, यही वो आदमी है जिसने मुझे नदी में से सुल्तान की लाश निकालकर दफना देने के लिए कहा था। मैं इसकी आवाज को लाखों में पहचान सकता हूँ। सुनील ने यूसुफ को संकेत किया। यूसुफ शिहाब अल जूरी को घूम घूम कर देखता हुआ कमरे से बाहर निकल गया।
आपने सुल्तान की हत्या क्यों की? सुनील ने पूछा। आपकी सुल्तान से क्या दुश्मनी थी? दुश्मनी? शिहाब अल जूरी धीरे से बोला, मैं सुल्तान अहमद को अपने बेटे की तरह प्यार करता था, फिर भी आपने उसकी हत्या कर डाली? हाँ, ये जरूरी था। सुल्तान गुमराह हो रहा था और एक विलायती औरत की खातिर अपना धर्म बदलने पर तुला हुआ था। सुल्तान अहमद मुझे बहुत प्यारा था, लेकिन इस्लाम धर्म मुझे सुल्तान अहमद से भी प्यारा है। मैं शेखर का शाही इमाम भी हूँ। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि खुद शेखर का बादशाह इस्लाम धर्म छोड़कर ईसाई बन जाए। एक बादशाह की ये हरकत मेरे मुल्क के लोगों की धार्मिक भावनाओं को गहरी चोट पहुंचा सकती थी, उन्हें गुमराह कर सकती थी। इस्लाम को इस तौहीन से बचाने का मुझे यही एक तरीका सूझा कि मैं अपने प्यारे आका का कत्ल कर दूं। मुझे दुख है कि मुझे ऐसा करना पड़ा, लेकिन ये एक मजबूरी थी। सुल्तान अहमद बिन सईद एक अच्छा बादशाह साबित नहीं हो रहा था। आपने अबू दाऊद को फंसाने की कोशिश क्यों की? सुनील बोला। शिहाब अल जूरी ने एक उड़ती सी नजर अबू दाऊद पर डाली और फिर वैसे ही शांत स्वर में बोला, सुल्तान अहमद के बाद अबू दाऊद के सुल्तान बन जाने की काफी संभावना थी और अबू दाऊद और भी गंदा आदमी है। मैंने सोचा शायद मैं एक ही वार से शेखर के शरीर में चुभे हुए दो कांटे निकालने में कामयाब हो जाऊं। अबू दाऊद का चेहरा कानों तक लाल हो गया। आप क्या शेखर का ताज खुद अपने सिर पर रखना चाहते हैं? अबू दाऊद भड़क कर बोला। नहीं, शिहाब शांति से बोला, शेखर का सुल्तान बनने के योग्य आदमी केवल एक है और वो है तुम्हारा भतीजा हुसैन अल फैज। अबू दाऊद ने जवाब में कुछ कहना चाहा, लेकिन फ्रांसीसी राजदूत ने उसे हाथ दबाकर रोक दिया। अबू दाऊद कहर भरी निगाहों से शिहाब अल जूरी को घूरता हुआ चुप हो गया। लेकिन आपने सुल्तान को एक गैर मुल्क में मार डालना क्यों जरूरी समझा? सुनील ने शिहाब अल जूरी से पूछा। क्योंकि सुल्तान अभी भारत यात्रा की समाप्ति के बाद शेखर लौटने के स्थान पर सीधा लंदन को रवाना हो रहा था। उसका इरादा डोरिस से शादी करके स्थायी रूप से वहीं बस जाने का था। वो शेखर की हुकूमत पूर्णतः अंग्रेजों के हाथ में सौंप देना चाहता था। भारत की भूमि पर कदम रखने के बाद ही उसने मुझे अपने इस इरादे के बारे में बताया था। अगर सुल्तान एक बार इंग्लैंड पहुंच जाता तो फिर मुझे उसको उसके कुकृत्यों को रोकने का अवसर नहीं मिलता।
तो आप अपना अपराध स्वीकार करते हैं? कपूर ने प्रश्न किया। अभी कोई कसर बाकी रह गई है क्या? शिहाब अल जूरी मुस्कुराता हुआ बोला। शिहाब अल जूरी के कपड़ों की भरपूर तलाशी ली गई और फिर उसे पुलिस हेडक्वार्टर के ही एक कमरे में बंद कर दिया गया। तलाशी लेने का मतलब ये था कि कहीं शिहाब अल जूरी के पास कोई ऐसी चीज ना हो जिससे वो आत्महत्या करने में सफल हो जाए। लेकिन शिहाब अल जूरी फिर भी कानून की पहुंच से बहुत दूर निकल गया। 2 घंटे बाद जब उसके कमरे का दरवाजा खोला गया तो उसकी लाश पंखे के साथ बंधी हुई जमीन से 4 फुट ऊंची लटक रही थी। उसके अपनी पगड़ी खोल ली थी और उसका एक सिरा पंखे के साथ बांधकर दूसरे सिरे को अपनी गर्दन के गिर्द लपेटकर फांसी लगा ली थी। सुल्तान अहमद बिन सईद की लाश को शेखर के शाही कब्रिस्तान में सम्मानपूर्वक ढंग से दफना दिया गया। तब तक शेखर में भी कई क्रांतिकारी परिवर्तन हो चुके थे। शेखर के खिलाफ हुसैन अल-फैज़ को शेखर का सुल्तान बना दिया था और शेखर के ब्रिटिश रेजिडेंट को नोटिस दिलवा दिया था कि वो 24 घंटे में अपना बोरिया बिस्तर लपेट ले। अबू दाऊद शेखर पहुंचा। उसने फ्रांसीसियों और कुछ रेगिस्तानी डाकुओं की सहायता से शेखर में बगावत फैलाने की कोशिश की, लेकिन खलीफा का निजी दखल होने के कारण जनता ने उसका साथ नहीं दिया और वैसे भी जनता को हुसैन अल-फैज़ सुल्तान के रूप में पसंद था। अबू दाऊद ने अपनी परंपरानुसार वर्तमान सुल्तान हुसैन अल-फैज़ की भी हत्या करने का प्रयत्न किया, लेकिन वो अपने इरादे में सफल नहीं हो सका। वो गिरफ्तार कर लिया गया और अगले दिन शेखर के किले के सामने खड़ा करके उसे तोप से उड़ा दिया गया। हुसैन अल्फाज के सुल्तान बनने के बाद अंग्रेजों या फ्रांसीसियों का शेखर की ओर आंख उठाने का भी हौसला नहीं हुआ।
दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए thank you. Video पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी ही बहुत सारी दिलचस्प कहानियाँ आप मेरे चैनल पर सुन सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें।